क्या हुआ? ईयर प्लग तो लेके ही नहीं बैठी हूँ।
Hello, in this era of corona virus हम सभी लोगों की Hospital जाना, Hospital में काम करना या Hospital में अपनी माइनर प्रॉब्लम्स को लेके जाना मुश्किल हो जाता है। तो इस सिलसिले में हमने आज ये एक वीडियो सीरीज या Live session की सीरीज जो है आपके समक्ष हम लेके आए हैं, जिसमें आपकी जो छोटी-मोटी मेडिकल प्रॉब्लम्स हैं उसको हम Live session के माध्यम से आंसर कर पाएंगे। आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं आप हमको कमेंट बॉक्स पे, चैट बॉक्स पे लिख के भेज सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि सारी प्रॉब्लम्स को जो है सीक्वेंशियली, सीरियली लेते रहें। हम बात करेंगे पहले, अ, सबसे पहले हम बात करेंगे Frozen Shoulder के लिए। Frozen Shoulder के लिए कई सारे प्रश्न हमारे पास आए हैं और Frozen Shoulder एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें आपका जो कंधा होता है, आपका जो कंधा होता है वो अंदर से टाइट हो जाता है और अगर Frozen Shoulder आपको होता है तो ये एक बहुत ही पेनफुल और रेस्ट्रिक्टिव डिजीज होती है और उसके कारण से आपका जो शोल्डर का मूवमेंट है वो कम हो जाता है। तो क्या होता है, Frozen Shoulder जब आपको होता है तो आप हाथ ऊपर ले जाने में सक्षम नहीं हो पाते हैं। जब आप हाथ ऊपर ले जाना चाहेंगे तो आप ऊपर नहीं ले जा पाएंगे, ऊपर ले जाने की ताकत भी कम हो जाएगी और ऊपर ले जाने की रेंज भी कम हो जाएगी। तो ये जो मूवमेंट है आपका, ये मूवमेंट जो है Frozen Shoulder में कम हो जाता है। अच्छा, Frozen Shoulder क्यों होता है और उसके क्या कारण होते हैं? Frozen Shoulder जो है आमतौर पे डायबिटीज में हो सकता है, थायराइड की तकलीफ में देखने को मिल सकता है, कई बार चोट लगने के कारण भी Frozen Shoulder हमें देखने को मिल सकता है। तो Frozen Shoulder जो है वो कई कारणों की वजह से हो सकता है। आमतौर पे हम Frozen Shoulder का ट्रीटमेंट जब शुरू करते हैं तो उसके लिए हम फिजियोथेरेपी और एक्सरसाइज जो है वो पेशेंट्स को रिकमेंड करते हैं। कुछ बेसिक पेन किलर्स भी आपको शुरू कर सकते हैं और इसके साथ साथ ही एक, एक चीज का ध्यान रखिए, थेराबैंड्स करके हमारे पास इलास्टिक बैंड्स होते हैं और उसके साथ एक्सरसाइज करना आपके लिए बहुत लाभदायक रहता है। तो अगर आपको एक्सरसाइज करनी है तो थेराबैंड्स के साथ बेल्ट खींचने की जो है, अगर वो एक्सरसाइज आप रेगुलर करते रहेंगे तो Frozen Shoulder जो है वो बेटर होगा। Frozen Shoulder में जो एक्सरसाइज होती है वो गाइडेड होती है, हर पेशेंट में एक तरह की एक्सरसाइज नहीं होती, परंतु एक्सरसाइज हम धीरे-धीरे बढ़ाते हैं। आमतौर पे हम ये रिकमेंड करते हैं कि आप जो है अपना ट्रीटमेंट जो है एक अच्छे orthopedic surgeon और अच्छे physiotherapist के कॉरेस्पॉन्डेंस में कराएं, मतलब उनके सुपरविजन में कराएं। तो have a good physiotherapist with you, exercise करते रहें लगातार। परंतु कई बार हमने देखा है कि पेशेंट्स काफी निराश हो जाते हैं, काफी हताश हो जाते हैं कि भाई हम कई दिनों से एक्सरसाइज कर रहे हैं, फिजियोथेरेपी कर रहे हैं, पर हमें आराम नहीं आ रहा है। तो इन पेशेंट्स के लिए arthroscopic surgery एक तरह के वरदान की तरह है। तो arthroscopic surgery करके जो है हम जो है ये प्रॉब्लम्स को परमानेंटली सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपका Frozen Shoulder का तकलीफ है, फिजियोथेरेपी, एक्सरसाइज, मेडिसिन से आराम नहीं मिल रहा है, तो arthroscopic surgery से आपको काफी अच्छा जो है इसमें आराम मिल सकता है। अब नीरज सिंह का प्रश्न है पीसीएल अवल्जन के बारे में, स्क्रू फिक्सेशन सर्जरी उनकी हुई हुई है और कब वो चल पाएंगे? तो नॉर्मली यूजुअली इस तरह के आंसर जो आपके ऑपरेटिंग सर्जन बेहतर दे पाएंगे, परंतु नॉर्मली पीसीएल की अवल्जन की अगर स्क्रू की सर्जरी हुई है तो करीबन दो से तीन महीने का समय आप ओकेजनली मान के चले कि आपको रिकवरी में लगेगा। आ, विक्की कुमार जी का प्रश्न है, इन्फेक्शन bone में हो गया है, चार महीने हो गए, सूजन पर आता जाता है। तो इन्फेक्शन जो है हड्डी का काफी गंभीर समस्या होती है। कभी भी किसी भी ऑपरेशन के बाद, किसी भी प्रोसीजर के बाद या किसी भी सर्जरी के बाद अगर आपको इन्फेक्शन आ रहा है तो एक गंभीर समस्या है। आइडियली इसका कल्चर का टेस्ट जरूर कराएं। अगर आप कल्चर का टेस्ट कराएंगे तो आपको ग्रॉस आइडिया लग जाएगा कि ये तकलीफ क्यों हो रही है और इसके लिए क्या हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं। प्रेम चौधरी जी का प्रश्न है, ACLSurgery को तीन महीने कंप्लीट हो गए हैं पर अभी भी पांव वीक है। तो ACLSurgery अगर आपकी हुई है और आपका पांव कमजोर है तो आइडियली इसमें आपको फिजियोथेरेपी की और एक्सरसाइज की रिक्वायरमेंट रहती है। फिजियोथेरेपी और एक्सरसाइज सुपरवाइज्ड वे में करें, एक अच्छे physiotherapist के साथ करें। घुटना दबाने की एक्सरसाइज, पंजा हिलाने की एक्सरसाइज, मोड़ने की, सीधा करने की, क्वाड्रिसेप्स की एक्सरसाइज जो है वो बराबर करते रहें। Arthroscopic surgery के बाद किस तरह की एक्सरसाइज करनी है ये आपके जो ऑपरेटिंग सर्जन है वो आपको बेहतर बता पाएंगे, परंतु एक्सरसाइज करनी है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि आपको टाइम देना है कसरत के ऊपर। नॉर्मली हमने सबसे कॉमन मिस्टेक देखी है कि पेशेंट पंद्रह मिनट के लिए physiotherapist आते हैं, पंद्रह मिनट एक्सरसाइज कर लेते हैं और फिर चले जाते हैं। वो नहीं चलता है। आपको एक्सरसाइज पे, फिजियोथेरेपी पे टाइम देना पड़ता है। अगर आपके physiotherapist आ रहे हैं, पंद्रह मिनट आ रहे हैं, एक आधा घंटा आ रहे हैं, तो उनके साथ तो आपको फिजियोथेरेपी करनी ही करनी है, आपको उसके अलावा भी टाइम देके फिजियोथेरेपी करनी है। तो मैं ये मानता हूं कि अगर आपके ACL की सर्जरी हुई है तो कम से कम आधे से एक घंटे की फिजियोथेरेपी आपको दिन में दो से तीन बार आप करेंगे तो जो है ये वीकनेस कम होगी और स्ट्रेंथ बढ़ेगी और आप नॉर्मल चल पाएंगे, नॉर्मल अपना सारा काम कर पाएंगे। आ, प्रश्न है कि ग्रेड थ्री ACL टेयर है और मेनिस्कस टेयर ग्रेड टू है, तो हमको क्या फाइबर टेप सर्जरी करानी होगी? तो जी बिल्कुल, एक्चुअल में आपका अगर ग्रेड थ्री इंजरी है तो सर्जरी कंपलसरी होती है। अगर आपको ग्रेड थ्री ACL की इंजरी है या ग्रेड थ्री मेनिस्कस की इंजरी है तो सर्जरी कंपलसरी होती है। ग्रेड टू अगर इंजरी है आपको तो ग्रेड टू इंजरी में अगर आपको सिम्टम्स हैं, तकलीफ रहती है और उसके बाद एक एमआरआई का भी उसका जो व्यू होता है वो जरूरी होता है। तो अब मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपने एमआरआई फिल्म्स जो हैं वो डेफिनेटली हमको भेज दें। हम एमआरआई फिल्म्स को रिव्यू करके और आपको बेहतर जानकारी दे पाएंगे कि आपके केस में ऑपरेशन आवश्यक है या नहीं। अच्छा, आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर लिख लीजिए nine double two seven nine zero one nine eight zero. इसके ऊपर आप हमको अपनी रिपोर्ट भेज सकते हैं, तो हम आपको एक एग्जैक्ट गाइडलाइंस दे पाएंगे कि आपको इस प्रोसीजर की या arthroscopic surgery की रिक्वायरमेंट है या रिक्वायरमेंट नहीं है।
किशन नंदानिया जी का प्रश्न है कि दो महीने पहले उनको हाई ग्रेड ACL इंजरी हुई थी, बाद में उन्होंने फिजियोथेरेपी ज्वाइन कर लिया है और अभी मैं चल सकता हूं, तो क्या सर्जरी करानी चाहिए? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है। कई मरीज हमारे पास ये प्रश्न लेके आते हैं कि उनको ACL इंजरी हुई, उस ACL इंजरी के बाद उन्होंने एक्सरसाइज करवाई, और मैं मानता हूं कि बहुत अच्छी चीज है। एक्सरसाइज हमेशा आपको ACL इंजरी के बाद करानी चाहिए, जिससे आपके जो मांसपेशियां मजबूत होती हैं और आपकी जो इम्बैलेंस है वो चला जाता है। ACL इंजरी में क्या होता है कि आपके घुटने का लिगामेंट निकल जाता है, जिसके कारण से घुटने में सूजन आ जाती है और घुटने में दर्द हो जाता है, और साथ ही साथ आपको चलने में इम्बैलेंस हो सकता है और गिरने का डर लग सकता है। तो अगर आप फिजियोथेरेपी करवाते हैं इंजरी के बाद तो आपको डेफिनेटली रिकवरी आएगी और डेफिनेटली करानी चाहिए। परंतु एक बात समझने की कोशिश कीजिए, जो फिजियोथेरेपी है वो लिगामेंट को ठीक नहीं करती है। फिजियोथेरेपी जो है आपकी मांसपेशियों पर काम करेगी और आपकी मांसपेशियों को मजबूत बनाएगी, जिसके कारण से जो आपको इम्बैलेंस लग रहा था, दर्द हो रहा था, वो कम हो जाएगा। लिगामेंट की परिस्थिति वैसी की वैसी रहेगी, फिजियोथेरेपी लिगामेंट पर असर नहीं करती है। तो आपके केस में मैं चाहूंगा कि एक एमआरआई डेफिनेटली कराया जाए, एमआरआई का अच्छे से इवैल्यूएशन हो। अगर ग्रेड थ्री टेयर ऐसे मैंने आपको बताया तो डेफिनेटली आपको सर्जरी का रिक्वायरमेंट रहेगा। और ये सर्जरी क्यों करनी है, इसके कई रीजन होते हैं। पहला रीजन, आपको दर्द में आराम मिलेगा, आपके घुटने की जो स्थिरता है वो बेहतर होगी, घुटने की लचक चली जाएगी। लॉन्ग टर्म में आपको जो घुटने का घिसारा हो रहा है, घुटने में जो वीकनेस आ रही है, घुटने में जो ऑस्टियोआर्थराइटिस की तकलीफ आ रही है, वो कम हो जाएगी। सो बेसिकली अगर मैं शॉर्ट में कहूं तो आपकी जो नी का लाइफ है वो लाइफ इससे सिग्निफिकेंटली बढ़ जाता है। आशीष तिवारी जी का एक प्रश्न है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि जब नी रिप्लेसमेंट किया जाता है तो ACL और पीसीएल लिगामेंट का क्या होता है? तो नी रिप्लेसमेंट एक अपोजिट कंसेप्ट है। नी रिप्लेसमेंट हम तब करते हैं जब मरीज का घुटना इतना खराब हो सकता है, हो जाता है कि उसको किसी भी हालत में बचाया नहीं जा सकता और उसको नया डालना पड़ता है। तो कोई भी नी रिप्लेसमेंट सर्जरी है उसमें ACL को काट दिया जाता है, उस ACL को निकाल दिया जाता है और एक नया जॉइंट फिट किया जा सकता है, जाता है। पीसीएल लिगामेंट जो है वो कुछ मरीजों में बचाया जाता है, कुछ, कुछ सर्जन जो है वो पीसीएल स्पेयरिंग सर्जरी करते हैं और कुछ सर्जन जो है वो पीसीएल को निकाल देते हैं, मतलब पीसीएल रिसेक्शन करते हैं। तो ये ACL, ACL लिगामेंट तो हर मरीज में निकाल दिया जाएगा नी रिप्लेसमेंट में, और पीसीएल लिगामेंट जो है वो कुछ सर्जन जो है, बल्कि अधिकांश सर्जन जो है वो निकाल देते हैं और कुछ सर्जन जो है वो पीसीएल को बच-, बचाने की कोशिश करते हैं। इसको क्रूशिएट रिटेनिंग और क्रूशिएट रिसेक्टिंग सर्जन्स बोलते हैं बेसिकली। तो दो अलग-अलग नी रिप्लेसमेंट सर्जरी दो तरह की होती है, पीसीएल निकाल देने वाली और पीसीएल बचाने वाली।
महेश जी मंडोरा हमारे पेशेंट हैं, उनका जो है हमने ACL रिकंस्ट्रक्शन का सर्जरी किया है और वो भी स्टिक से चलने लगे हैं। आ, वो पैर पे कब लोड ले और सीढ़ियां उतरना कब शुरू करें और कार ड्राइविंग कब शुरू करें? तो अच्छा प्रश्न है। अगर आपको अगर आपका रेंज ऑफ मोशन आ गया है, मतलब आपका घुटना जो है वो करीबन 90 डिग्री के आसपास मुड़ने लग गया है, तो आप पैरों पे वजन डालना शुरू कर सकते हो। सीढ़ी चढ़ने उतरने में करीबन एक से डेढ़ महीने का समय लगता है और कार ड्राइविंग हम अप्रोक्सीमेटली दो महीने के आसपास मरीज का स्टार्ट कर सकते हैं। एक्सरसाइज, फिजियोथेरेपी करते रहें, वजन डालने की एक्सरसाइज, घुटना मोड़ने की एक्सरसाइज और पैरों पे वजन डाल के और पाँव मोड़ने की सीधा करने की एक्सरसाइज जो है वो आप डेफिनेटली चालू कर सकते हैं। शिव सागर सुमार जी का प्रश्न है कि उनके घुटने में पानी भर गया था और करीबन 20 मिलीलीटर पानी निकाला है और स्वेलिंग चला नहीं जाता, कभी-कभी दर्द होता है। तो एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, कभी भी कहीं भी आप अगर अपने घुटने का पानी निकलवाएं, कभी नॉर्मली तो हम रिकमेंड नहीं करते हैं कि आप घुटने का पानी निकलवाएं, पर अब अगर कभी भी अपने घुटने का पानी निकलवाना पड़े तो अपने डॉक्टर को रिक्वेस्ट ये जरूर करें कि वो जो पानी निकले उसको टेस्ट के लिए भेजें। इसको नी एस्पिरेशन बोलते हैं। और कभी भी पानी अगर घुटन में से निकाला जाता है तो ये आप नियम बना लीजिए कि अपने दिमाग में कि कभी भी पानी निकाला जाता है तो उसका टेस्ट करना आवश्यक होता है, क्योंकि अगर वो टेस्ट हमने किया है तो उससे एग्जैक्टली हम ये बता सकते हैं कि आपके अंदर जो है वो क्या प्रॉब्लम है और डायग्नोसिस में हमको काफी हेल्प करेगा। आइडियली आपके केस में एक एमआरआई स्कैन होना चाहिए। नॉर्मली एमआरआई स्कैन जो है हमको काफी डायग्नोसिस दे देता है आज की डेट में, तो हमको हर केस में जो है वो एस्पिरेशन करने की या घुटने में से पानी निकालने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। धीरज यादव जी का प्रश्न है कि उनको सीढ़ियों से उतरते हुए चोट लगी थी, पंद्रह दिन तक आराम नहीं मिला है, फिर उस, उन्होंने एमआरआई कराया तो उसमें मीडियल मेनिस्कस टेयर बताया है और उनको पटेला के नीचे पेन है। तो डेफिनेटली इसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि मीडियल मेनिस्कस अगर आपको इंजरी है तो अगर ग्रेड थ्री इंजरी आपको है तो डेफिनेटली आपको ऑपरेशन की सर्जरी की जरूरत पड़ेगी। इस ऑपरेशन में जल्दीबाजी की जरूरत नहीं है, आप अच्छी जगह देख के प्लान करके अपनी प्रोसीजर, सर्जिकल प्रोसीजर प्लान कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि मेनिस्कस की सर्जरी अधिकांश जगह पे मेनिस्कस रिसेक्शन की सर्जरी होती है, जिसमें आपका मेनिस्कस का टुकड़ा जो है वो काट के निकाल दिया जाता है। आइडियली हम ये कोशिश करते हैं कि आप एक जो गादी का टुकड़ा है उसको बचाया जाए। कई केसेस में हम सफल होते हैं, कई केसेस में गादी इतनी तरह से इतनी बुरी तरह से फट जाती है कि उसको रिपेयर नहीं किया जा सकता, वो तो एक अलग प्रश्न वस्तु होगी। पर जहां पे अभी ये परिस्थिति हो या ये पॉसिबिलिटी हो कि हम गादी को बचा सकते हैं, गादी को टाके लेकर रिपेयर किया जा सकता है, तो डेफिनेटली उसको रिपेयर करवाने के ऊपर फोकस करना चाहिए, क्योंकि अगर हम गादी को रिपेयर करवाएंगे तो जो है आपको लॉन्ग टर्म रिजल्ट अच्छे मिलेंगे और घुटने का जो घिसारा है, वीकनेस है, आगे चल के जो घुटने की लाइफ है वो डेफिनेटली बढ़ जाएगी।
हम्म, ऋषिकेश जी का प्रश्न है कि उनको लेट ACL surgery के कारण अर्ली ऑस्टियोआर्थराइटिस हो गया है, प्लीज गाइड कीजिए कि क्या करूं, नी में कुछ अलग फील होता है, उम्र सिर्फ तेईस साल है। तो ये एक बहुत ही दुखद केस है, दुखद समस्या है। आ, कई मरीज हमारे पास आते हैं जो इनिशियली मिसगाइड हो जाते हैं और ACL surgery को लंबे टाइम के लिए डिले कर देते हैं। देखिए, अगर महीने दो महीने डिले करेंगे तो ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, परंतु कई मरीज ऐसे होते हैं जो हमारे पास दो साल, तीन साल, पांच साल अपनी प्रोसीजर को डिले करके आते हैं और ऐसी ऐसे संजोग में उनको घुटने में घिसारा, जिसको ऑस्टियोआर्थराइटिस बोलते हैं, वो स्टार्ट हो जाता है। अगर ऐसा हो जाता है, घुटने के अंदर ऑस्टियोआर्थराइटिस या घिसारा स्टार्ट हो जाता है, तो ये एक मुश्किल समस्या होती है। ACL लिगामेंट की सर्जरी हम कर भी देते हैं तो भी उसके उपरांत भी आपको वो घिसारे की समस्या परेशान कर सकती है। तो अगर ऐसा केस है तो नॉर्मली हम क्या करते हैं, कई सारे इंट्रा ऑपरेटिव चीजों का हम ध्यान रखते हैं कि अगर घुटने में आपके घिसारा हो गया है, कार्टिलेज का लॉस है, तो हम तीन तरह की सर्जरी इंट्रा, मतलब ऑपरेशन के दौरान तीन तरह की सर्जरी कर सकते हैं, जिसमें से एक सर्जरी होती है जिसको माइक्रो फ्रैक्चर बोलते हैं, एक सर्जरी ऐसी होती है जिसको आरएफ कॉन्ड्रोप्लास्टी बोलते हैं, और एक सर्जरी होती है जिसको मोज़ेक प्लास्टी या ओट्स प्रोसीजर बोलते हैं। मोज़ेक प्लास्टी एक तरह से टाइलिंग की सर्जरी होती है। टाइलिंग की सर्जरी का अभिप्राय ये होता है कि एक जगह से जहां पर आपका आपका जो कार्टिलेज वो अच्छा है, वहां से टाइल निकाल के और जहां पे खराब है वहां निकाल दी, लगा दी। मोज़ेक बेसिकली टाइल्स को कहा जाता है। तो अगर आपको एक लिमिटेड स्थान पे घिसारा आ गया है, ये कार्टिलेज में डिफेक्ट आ गया है, जिसके कारण से आपको दर्द हो रहा है, ऑस्टियोआर्थराइटिस की शुरुआत हो गई है, लिगामेंट इंजरी ACL के साथ, तो उन मरीजों में ये जो टाइलिंग वाली सर्जरी है, अगर ये टाइल वाली सर्जरी करा देंगे और उसको हम अच्छे से आप, आपके डिफेक्ट के ऊपर चिपका देंगे, तो आपके होने वाले भविष्य में घिसारे को हम प्रिवेंट कर सकते हैं। इस प्रोसीजर को मोज़ेक प्लास्टी कह सकते हैं। तो तेईस साल की उम्र में अगर आपको ये तकलीफ है तो डेफिनेटली मैं मानूंगा कि मोज़ेक प्लास्टी आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है। आ, कई बार ऐसा होता है कि आपके नी जो है वो तिरछा हो जाता है, अंदर की तरफ टिल्ट हो जाता है, जिसको हमारी भाषा में वायरस डिफॉर्मिटी बोलते हैं। अगर ऐसा हो रहा है तो फिर आपके केस में हमको ऑस्टियोटमी करने की, घुटना सीधा करने की रिक्वायरमेंट हो सकती है। एक और सर्जरी जो हम कई बार करते हैं उसको हमारी भाषा में स्टेम सेल सर्जरी बोलते हैं, इसको एसीआई बोलते हैं, ऑटोलोगस कॉन्ड्रोसाइट इम्प्लांटेशन। ये एक स्टेम सेल वेरिएंट होता है और स्टेम सेल सर्जरी में फायदा ये होता है कि उसमें हम, ये दो स्टेज की सर्जरी होती है। पहली स्टेज में हम कार्टिलेज लेते हैं, उसको स्टेम सेल में लैब में ग्रो किया जाता है और उसको उसके बाद जहाँ पे डिफेक्ट होता है, कार्टिलेज में इंजरी होती है, वहां चिपका दिया जाता है। क्योंकि आपकी एज तेईस साल है, इसलिए हम पूरी कोशिश आपके केस में करना चाहेंगे कि उस घटने को बचाएं और जो भी सर्जिकल प्रोसीजर है, जो भी इंटरवेंशन है वो करके आपकी जो कार्टिलेज है उसको रिपेयर करें, ताकि आपको जो है आगे भविष्य में चल के प्रॉब्लम ना हो।
आ, अगला Question है ACL फाइबर टेप सर्जरी का कॉस्ट कितना आएगा? तो देखिए ACL फाइबर से टेप सर्जरी जो होती है ये एक बहुत ही एडवांस सर्जरी है और इसको एक एडवांस टेक्निक से किया जाता है। आपको अगर एग्जैक्ट कॉस्ट का पता करना है तो आप हमको जो है अपना जो रिकॉर्ड्स हैं, अपने मेडिकल रिपोर्ट्स जो हैं, अपने एमआरआई की फिल्म्स, अपने मेडिकल रिपोर्ट्स हमको व्हाट्सअप कर सकते हैं, तो हम आपको एग्जैक्ट जो है आपके केस में क्या कॉस्टिंग आएगी उसकी हम जानकारी आपको व्हाट्सअप के माध्यम से दे देंगे। हमारा व्हाट्सअप नंबर जैसे मैंने आपको बताया nine double two seven nine zero one nine eight zero है। मोहम्मद दानिश जी का प्रश्न है कि पीसीएल ग्रेड टू इंजरी है, दो साल हो गए हैं, क्या करें? तो पीसीएल ग्रेड टू इंजरी जैसे मैंने आपको बताया, आइडियली पीसीएल में ग्रेड टू इंजरी में यूजुअली मरीज को इंस्टेबिलिटी रहती है। अगर आपको घुटने में दर्द है, घुटने में लचक आ रही है, चलने में तकलीफ आ रही है, तो आपके केस में पीसीएल की रिकंस्ट्रक्शन सर्जरी कराने की आवश्यकता रहेगी। आपको भी मैं रिकमेंड करूंगा कि आप अपने मेडिकल रिपोर्ट जो है हमको भेज दें, तो मैं आपको जो है वो बेहतर बता पाऊं कि एग्जैक्टली आपके केस में क्या करते हैं। एक और प्रश्न जो है वो फाइबर टेप इंटरनल ब्रेसिंग के बारे में आया है कि जो बटन यूज होते हैं वो डिसॉल्व होते हैं। जी नहीं, जो बटन यूज होते हैं वो यूजुअली टाइटेनियम मटेरियल के बने हुए होते हैं, वो नॉन डिसॉल्वेबल होते हैं। हम चाहते हैं कि वो नॉन डिसॉल्वेबल हो, क्योंकि हम चाहते हैं कि वो जो फिक्सेशन हम करते हैं वो लंबे टाइम तक परमानेंट रहे और आपको उसमें उससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम ना आए। धीरज यादव जी का अगेन मेनिस्कस के ऊपर एक प्रश्न है कि वो जब लोड लेते हैं तो पेन होता है, तो डेफिनेटली मेनिस्कस इंजरी में लोड लेने पे, ट्विस्ट करने पे, तेज चलने पे, तेज भागने पे जो है पेन, दुखावा वगैरह हो सकता है। ये एक नॉर्मल चीज है। तो मेनिस्कस इंजरी में पेन एक सिम्टोमेटिक फीचर होता है, पेन आता ही आता है। पेन के साथ साथ मैकेनिकल सिम्टम आते हैं, घुटने में अटक जाने की, लॉक हो जाने की, घुटने में चलने की तकलीफ आने की, घुटना बार बार ट्विस्ट हो जाने की जो है वो तकलीफ जो है वो रहती है। बंसी लाल जी का प्रश्न है कि उनका नी जॉइंट आठ साल से जाम हो गया है। तो अगर आपका घुटना किसी भी कारण से जाम है तो हम आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी यानी कि दूरबीन की सर्जरी की मदद से वो जाम घुटने को खोल सकते हैं। डेफिनेटली हम चाहते हैं कि हम आपके रिपोर्ट्स, आपके जो फिल्म्स हैं और आपके एक्सरे और आपका घुटना कितना मुड़ता है, अगर वो आप हमको भेज देंगे तो हम आपको बेहतर गाइडेंस दे पाएंगे। परंतु मैं मोटा मोटे तौर पे कह सकता हूं कि आपके जैसे पेशेंट्स में जो है हम दूरबीन की सर्जरी करके जो आपका जॉइंट है उसको खोल सकते हैं और अभी जितना घुटना मुड़ रहा है उसका मूवमेंट हम बढ़ा सकते हैं। सुखनाथ कुजूर पेशेंट का प्रश्न है कि ACLSurgery को साढ़े चार महीना हो गया है और उनके घुटने में अभी भी लचक आ रहा है, और तो एक बार हमें अपना रिकॉर्ड्स जरूर जरूर शेयर कीजिए, कहाँ पे सर्जरी हुई थी, कैसे सर्जरी हुई थी आपकी, वो हम थोड़ा आप हमको रिपोर्ट्स अपनी सेंड कर दीजिएगा। ग्रॉसली मैं बता सकता हूँ कि चार साढ़े चार महीने पे भी अगर आपको तकलीफ हो रही है तो आइडियली आपको जो है एक बार अपने डेफिनेटली डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। फिजियोथेरेपी आपको करनी चाहिए, रजिस्टर्ड फिजियोथेरेपी इसको बोलते हैं, वजन के साथ आधा किलो, एक किलो, दो किलो वेट लगा के आप जो है एक्सरसाइज करते रहेंगे तो आपको इंप्रूवमेंट आएगा। Resisted exercises, kinetic exercises, gait training, walking exercises, ये सब आपको इस टाइम पे बहुत आवश्यक होता है और वो आपको कराना चाहिए। जय कुमार जी का प्रश्न है कि उनका प्रॉक्सिमल टीबिया प्लेटू का सर्जरी हुआ है और फिर प्लास्टर होने के कारण घुटना स्टिफ हो गया और चालीस परसेंट मुड़ रहा है। तो जैसे मैंने आपको बताया ये कॉमन प्रॉब्लम है जिसके लिए हमारे पास पेशेंट आते हैं। ये प्रॉब्लम हम आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी या दूरबीन की सर्जरी करके सॉल्व कर सकते हैं और जिसमें आपका घुटना अगर नहीं मुड़ पा रहा है एडिक्वेट फिजियोथेरेपी और एक्सरसाइज के बाद, तो हम आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी करके, दूरबीन से सर्जरी करके आपका घुटना जो है वो मोड़ना बढ़ा सकते हैं और ये प्रॉब्लम जो है हम आपकी डेफिनेटली आपको हेल्प कर सकते हैं, आपकी मदद कर सकते हैं। मनीष जी सुथार का प्रश्न है कि उनको ग्रेड टू एलसीएल स्प्रेन आया है और उसके कारण से सूजन है और डॉक्टर ने ब्लड भी निकाला है। तो एस्पिरेशन ऑफ the knee एक कॉमन प्रक्रिया है जो कई सारे सर्जन्स करते हैं, हम इसको बहुत रिकमेंड नहीं करते हैं, परंतु इससे क्या होता है कि आपके घुटने का जब ब्लड निकल जाता है तो आपको थोड़ी सूजन में आराम आ जाता है। तो आइडियली अगर आपको ऐसी तकलीफ आई है तो डेफिनेटली एमआरआई कराना तो मस्ट है ही, एमआरआई कराना ही कराना चाहिए आपको। एमआरआई के बेसिस पे हम ये डिसाइड करते हैं कि आगे क्या स्टेप लेनी है। Normally LCL ligament injury ACL ligament injury के साथ देखी जाती है और उन दोनों को एक साथ एड्रेस किया जाता है। नॉर्मली ग्रेड टू ऑनवर्ड्स या ग्रेड थ्री इंजरी में तो हम एलसीएल को रिपेयर या रिकंस्ट्रक्ट करते ही हैं। ग्रेड वन या ग्रेड टू इंजरी होती है तो सेलेक्टेड केसेस में सिर्फ ACL इंजरी करके और एलसीएल को हम कंजर्वेटिव रख सकते हैं, पर ये डिपेंड करता है आपके पर्सनल केस के बारे में, तो आपके पर्सनल केस के लिए हम उसी हिसाब से जो है वो डिसीजन लेते हैं। धीरज यादव जी का प्रश्न है कि उनको ओब्लिक टेयर है पोस्टीरियर हॉर्न मिडल मेनिस्कस में, क्या ये अपने आप ठीक हो जाएगा? जैसे मैंने आपको बताया, आप ग्रेड पूछिए, ग्रेड क्या आ रही है, अगर ग्रेड थ्री टेयर है तो अपने आप ठीक नहीं होगा, ग्रेड वन है, ग्रेड टू है तो आप डेफिनेटली फिजियोथेरेपी और एक्सरसाइज की ट्राई कर सकते हैं। ग्रेड थ्री टेयर है तो आइडियली आपके घुटने के लिए बेहतर यह है कि अगर ये लंबे समय तक तकलीफ रहेगी तो आपके घुटने में घिसारा, डैमेज, ऑस्टियोआर्थराइटिस की तकलीफ करेगा और उस प्रक्रिया में हम ये चाहते हैं कि वो ना हो, क्योंकि जो नी है आपका ये एक बहुत ही सेंसिटिव जॉइंट होता है। अगर इसमें किसी भी तरह की इंटरनल प्रॉब्लम को हम निग्लेक्ट करते हैं या छोड़ देते हैं तो आगे चल के आपको घिसारा हो जाएगा। तो डेफिनेटली हम किसी भी मरीज को ये नहीं करते कि आप कहते हैं कि आप किसी भी सर्जरी को या किसी भी इलाज को जल्दीबाजी में कराएं, जल्दीबाजी की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, परंतु आप इसको अननेसेसरी निग्लेक्ट भी ना करें। ओब्लिक टेयर अगर ग्रेड थ्री है तो कई केसेस में हम इसको रिपेयर करके आपको बहुत अच्छे से रिजल्ट्स दे सकते हैं।
अजय पांडे जी का प्रश्न है कि उनके जो घुटने हैं उसमें डीजनरेशन की तकलीफ है और क्या करना चाहिए, ये कानपुर से। तो अगर घुटने में घिसारा आ रहा है आपको, डीजनरेशन की तकलीफ मतलब घुटने का घिसारा होता है। घिसारे का बेसिकली मतलब ये होता है कि जैसे जैसे आप, आपने देखा होगा कि जैसे अपनी आपने टू व्हीलर लिया या फोर व्हीलर लिया, आपकी कार है और जब कार चलती है तो टायर घिसने लग जाते हैं। उसी तरह जब हमारी लाइफ होती है, हम पूरी लाइफ काम करते हैं तो धीरे धीरे जो है घुटने में डैमेज आ सकती है। जो लोग गाड़ी को संभाल के चलाते हैं उनकी गाड़ी लंबी चलती है। ठीक उसी तरह कई लोग ऐसे होते हैं जो अपने घुटने को अब्यूज करते हैं, घुटने पे बार बार इंजरी हुई होती है, लिगामेंट इंजरी, मेनिस्कस इंजरी, और उसको सही टाइम पर अगर ट्रीट नहीं कराया होता है तो डैमेज ज्यादा होती है। जैसे कि मैं आपको सिंपल एग्जांपल दूंगा कि आपकी अगर आपकी कार है और कार का अलाइनमेंट अगर डिस्टर्ब है तो पहिया जो है वो एक साइड से घिसने लग जाएगा। ठीक इसी तरह से अगर घुटना है उसका अलाइनमेंट खराब है तो आपका घुटना भी एक तरफ से घिसने लग जाएगा। तो मोस्टली वो पेशेंट जिन्होंने अपना घुटने की इंजरीज को कम एज में निग्लेक्ट किया है उनको ये प्रॉब्लम ज्यादा देखने को मिलती है। अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो फिर जैसे मैंने आपको बताया कि हम पेशेंट स्पेसिफिक एक्सरेज और उसकी कंडीशन देख के डिसाइड करते हैं। अगर आपकी उम्र कम है और तकलीफ में सिर्फ आपको जोड़ का एक ही जॉइंट इन्वॉल्व हुआ है तो फिर हाफ नी रिप्लेसमेंट, जिसको हमारी भाषा में यूनिकॉन्डाइलर नी रिप्लेसमेंट बोलते हैं, वो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा और सफल उपाय रहता है। यूनिकॉन्डाइलर नी रिप्लेसमेंट में हम आपके जॉइंट के अंदर के भाग को चेंज कर देते हैं, जिससे आप अच्छी तरह से चलने में समर्थ हो पाते हो, घुटने का दर्द चला जाता है और घुटना थोड़ा सीधा भी हो जाता है। ये ये जो सर्जरी है ये कम सेंटर्स पे की जाती है, परंतु इसमें आपकी जो रिजल्ट है वो टोटल नी रिप्लेसमेंट की तुलना में बेहतर होता है, क्योंकि इसका जो जॉइंट होता है वो बहुत ही छोटा होता है और एक नेचुरल नी की फीलिंग जो है वो इसमें ज्यादा देखने को मिलती है। परंतु यह जो सर्जरी है वो सभी मरीजों में संभव नहीं हो पाती है। एक निश्चित सबसेट होता है, कुछ उसके इंडिकेशंस होते हैं कि जिन मरीजों में हम ये ये जो सर्जरी कर पाएंगे। आमतौर पर जैसे मैंने आपको बताया थोड़े यंग पेशेंट्स में हम ये सर्जरी करने में ज्यादा बिलीव करते हैं। शिव सागर कुमार जी का प्रश्न है कि इनके पूरे शरीर के जॉइंट्स में दर्द रहता है, तो ये यूजुअली जो बता रहे हैं आप, यूजुअली गठिया का लक्षण होता है। अगर आपके जॉइंट्स में गठिया की तकलीफ है, जिसको रूमेटॉइड आर्थराइटिस बोलते हैं, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलती है। अगर आपके शरीर के सभी जोड़ों में दर्द रहता है तो आइडियली आपको ब्लड टेस्ट कराना चाहिए, जिन ब्लड टेस्ट में complete blood count, rheumatoid factor, body में क्रिएटिनिन की जांच, एसजीपीटी की जांच, ईएसआर और सीआरपी की जांच आपको अवश्य करानी चाहिए। साथ ही साथ अगर आपको कमर में दर्द रहता है और आपको सुबह उठते समय अकड़न रहती है तो कई बार कमर का एक्सरे भी करवाने की रिक्वायरमेंट रहती है।
गठिया बाई की स्पेशल जांच जो होती है उसको एंटी सीसीपी टेस्ट बोलते हैं और वो भी कई मरीजों में हमको कराने की आवश्यकता पड़ती है। अगर ये सब हम टेस्ट करा लेंगे तो हमको बाय एंड लार्ज एक ग्रॉस आइडिया आ जाता है कि आपको गठिया बाई की तकलीफ है या नहीं है, और अगर आपको गठिया बाई की तकलीफ है तो हम उसको मेडिसिन से, दवाइयों से अधिकांश केसेस में ठीक कर सकते हैं। संधिवा या गठिया बाई की तकलीफ आमतौर पे दवाइयों से अच्छे से ठीक की जा सकती है, इसमें ऑपरेशन की सर्जरी की जरूरत नहीं पड़ती है। सर्जरी की या ऑपरेशन की जरूरत उन्हीं पेशेंट्स में पड़ती है जिनमें हम पे, पेशेंट हमारे पास लेट आता है और जॉइंट में बहुत खराब घिसारा या डैमेज आ सकता है, आ जाता है, तो उन मरीजों में कई बार हमको आ, कुछ सर्जरीज करने का या जॉइंट रिप्लेसमेंट कराने की आवश्यकता पड़ सकती है। विशाल कदम जी का प्रश्न है कि उनके घुटने में आवाज आती है, कटकट आवाज आती है और एज अठारह है। तो एक चीज देखने की है विशाल जी कि अगर आपके एक घुटने में आवाज आ रही है और दो घुटनों में आवाज आ रही है या दो घुटनों में आवाज आ रही है, और दूसरी चीज जो महत्वपूर्ण देखने की है कि आवाज ही आ रही है कि आवाज के साथ दर्द भी हो रहा है। अगर आपके घुटने में आवाज के साथ दर्द भी हो रहा है और दोनों में से किसी एक ही घुटने में आवाज आ रही है तो डेफिनेटली आप एक एमआरआई स्कैन करा लें। अगर आपके दोनों घुटनों में आवाज आ रही है और आवाज के साथ साथ दर्द नहीं हो रहा है तो बहुत चिंता वाली बात नहीं है, आप फिजियोथेरेपी एक्सरसाइज करके चालू रख सकते हैं। आइडियली आपको कैल्शियम, विटामिन डी का सप्लीमेंट्स और थोड़ी एक्सरसाइज जो है वो चालू रखनी चाहिए। वेंकटेश उपाध्याय जी का प्रश्न स्केफॉइड फ्रैक्चर के बारे में, एक रेयर इंजरी है। स्केफॉइड जो है कलाई की हड्डी होती है, हमने इस पे एक वीडियो बनाया तो हम शीघ्र उसको अपलोड करेंगे। बिरमा देवी जी का प्रश्न है कि उनकी सर्जरी को सात महीने हो गए हैं पर पैर में ताकत नहीं है और ऐसा लगता है पैर जो है वो पहले जो बैंड हो रहा था वो वैसा का वैसा ही बैंड हो रहा है और जब खड़ा होकर चलते हैं तो पैर टाइट हो जाता है। तो दो चीजें हमें देखने की कि आपके घुटने का मूवमेंट पूरा आया है कि नहीं आया है, कि ऑपरेशन के बाद घुटना पूरा मुड़ रहा है या नहीं मुड़ रहा है। अगर ऑपरेशन के बाद घुटना पूरा मुड़ नहीं पा रहा है तो हम इसको एक आर्थ्रोस्कोपिक आर्थ्रोलाइसिस प्रोसीजर करके ठीक कर सकते हैं। अगर घुटना पूरा मुड़ गया उसके बाद भी आपको चलने में तकलीफ होती है तो एक बार आपको क्लिनिकल इवैल्यूएशन की जरूरत पड़ेगी, एक बार आपको देखना पड़ेगा कि क्या तकलीफ है और क्यों तक, क्यों ये तकलीफ हो रही है। और आमतौर पे ऐसे मरीजों में हम अच्छे से एक्सरसाइज, फिजियोथेरेपी और गेट ट्रेनिंग करके आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स दे सकते हैं। आ, कपिल देव हमारे पेशेंट हैं और एयरफोर्स कैडेट हैं। आ, उनको उन्होंने सर्जरी कराई थी हमसे 25 मार्च को और।
बिल्कुल, तो डेफिनेटली I hope कि आप अच्छे से रिकवर कर रहे होंगे और थोड़े ही दिन में हम आपका रिहेबिलिटेशन और फिजियोथेरेपी जो है स्टार्ट करेंगे। गणेश मोहित जी का प्रश्न है कि आ, उनको मेनिस्कस इंजरी थी और दो बार पीआरपी मिल चुका है और उसका आराम नहीं आ रहा है। तो मेनिस्कस इंजरीज में पीआरपी बहुत सक्सेसफुल नहीं है। मेनिस्कस टेयर अगर आपको है, ग्रेड थ्री टेयर है, तो वो पीआरपी से ठीक हो जाए ऐसी अपेक्षा ना रखें। कार्टिलेज इंजरी में थोड़ा सा पीआरपी का रोल है, परंतु मेनिस्कस इंजरी में जो है वो पीआरपी का बहुत रोल नहीं है, तो बहुत हाई पे एक्सपेक्टेशन ना रखें। जब भी हम पीआरपी किसी भी मरीज को देते हैं तो हम ये जरूर एक्सप्लेन करते हैं कि पीआरपी जो है एक एक्सपेरिमेंटल थेरेपी है, इससे बहुत एक्सपेक्टेशन नहीं रखें। अगर आपको इंप्रूवमेंट होता है तो that is your good luck, but अधिकांश पेशेंट्स में जो है वो बहुत इंप्रूवमेंट पीआरपी कारण अनफॉर्चुनेटली मेनिस्कस इंजरीज में नहीं आ पाता है। बलराम बेलदार जी का प्रश्न है कि अगर मेनिस्कस इंजरी है तो रनिंग कर सकते हैं क्या? जैसे मैंने आपको बताया ग्रेड थ्री इंजरी में रनिंग नहीं करनी चाहिए। ग्रेड वन अगर आपको मेनिस्कस इंजरी है, एमआरआई में आ रहा है, तो आप डेफिनेटली रनिंग कर सकते हैं। अगर ग्रेड टू इंजरी है तो डेफिनेटली आप डॉक्टर से परामर्श लें, अपने orthopedic surgeon से या Arthroscopist से परामर्श कर उसके बाद ही आप डिसाइड करें। आ, मोहन परिवार जी का प्रश्न है हाफ नी रिप्लेसमेंट के ऊपर कि अगर फ्यूचर में कोई तकलीफ तो नहीं आती है, सर्जरी वापस करानी होगी क्या? तो यूनिकॉन्डाइलर नी रिप्लेसमेंट या हाफ नी रिप्लेसमेंट जो सर्जरी होती है, आमतौर पे इसकी जो आयु होती है या इसकी जो लाइफ होती है, ये आमतौर पे जो है हम आ, करीबन पंद्रह वर्ष की मानते हैं। पंद्रह वर्ष के बाद इम्प्लांट रिलेटेड इश्यूज, जैसे इम्प्लांट का ढीला पड़ जाना या इम्प्लांट लूज हो जाना, ऐसा हो सकता है और उस केस में जो है standard total knee replacement surgery की जा सकती है, जो कोई भी मुश्किल चीज नहीं होती है और आराम से की जा सकती है। तो बहुत मेरे ख्याल में वो बहुत चिंता वाली बात नहीं होती है। रविंद्र वर्मा जी का प्रश्न है कि उनको चलने में दिक्कत आ रही है घुटने में दर्द के कारण, तो डेफिनेटली आपको अपना एक्सरे और एमआरआई करा के देखना चाहिए और एक orthopedic surgeon से परामर्श लेना चाहिए। आ, हिमांशु हरबोला जी का प्रश्न है ग्रेड थ्री मेनिस्कस टेयर के ऊपर। जैसा मैंने आपको बताया ग्रेड थ्री मेनिस्कस टेयर एक आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी का इंडिकेशन होता है। अगर आपको ग्रेड थ्री मेनिस्कस टेयर है और आप ये चाहते हैं कि आप अपने घुटने को बचाएं और आपका घुटना लंबा चले, तो इसमें आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी की प्लानिंग आपको करनी चाहिए। ऋषिकेश जी का प्रश्न है कि वीएमओ मसल्स क्या होती है और इसका क्या रोल होता है। वीएमओ मसल्स आपके पैर में घुटने से ऊपर कूल्हे तक की जो मसल्स है उसको क्वाड्रिसेप्स मसल बोलते हैं। क्वाड्रिसेप्स मसल्स जो है वो चार पार्ट में बनी होती है, vastus medialis, vastus intermedius, vastus lateralis और रेक्टस फिमोरिस। ये चार मांसपेशी के जोड़े बना के, जोड़े मिलके क्वाड्रिसेप्स मसल बनाते हैं। क्वाड्रिसेप मतलब ऐसी मसल जिसके चार सिर हो या चार उसके रेशे हों, तो उसके अंदर वाला जो रेशा होता है उसको हम वास्टस मीडियालिस बोलते हैं। यह मांसपेशी आपके घुटने की स्टेबिलिटी के लिए बहुत जरूरी है। आपके घुटने के ऊपर की जो हड्डी होती है पटेला, उसको स्टेबिलिटी देने में इसका काफी महत्वपूर्ण रोल होता है। और ये मांसपेशी अगर आप मजबूत करेंगे तो घुटने पे जो लोडिंग होती है वो लोडिंग कम हो जाती है, तो आपके घुटने की जो लाइफ है वो बढ़ती है। तो डेफिनेटली अगर आप अच्छी एक्सरसाइज करके वेस्टस मीडियालिस को स्पेसिफिकली स्ट्रेंथन करने की एक्सरसाइज करेंगे तो डेफिनेटली आपकी जो ऑस्टियोआर्थराइटिस होने का रिस्क है, घुटने में किसी भी तरह की तकलीफ होने का रिस्क जो है वो कम हो जाएगा। चलने में, रनिंग करने पे लचक आ जाना। दीपचंद जी का प्रश्न है कि वो जब रनिंग करते हैं तो घुटने में लचक आ जाती है। अगर आप रनिंग कर रहे हैं और आपके घुटने में लचक आ रही है तो इसका इसका अभिप्राय है कि आपके घुटने में या तो लिगामेंट की या गादी की तकलीफ है। आपको डेफिनेटली एक एक्स एमआरआई जो है वो कराना चाहिए और एमआरआई के बेसिस पे आगे डिसीजन हम लेंगे कि आपको रनिंग अलाउड है या नहीं है। मोहम्मद उस्मान जी का प्रश्न है कि उनको दो महीने हो गए ACL इंजरी और घुटने में आवाज आ रही है, तो हो सकता है ACL इंजरी के बाद आपको घुटने में चार से पांच या छह महीने तक घुटने में से थोड़ी आवाज आ सकती है, जिसमें आमतौर पे कोई चिंता की बात नहीं होती है। आमतौर पे जो पेरी लिगामेंटस फाइब्रोसिस होता है उसके कारण से आवाज आती है, तो बहुत चिंता वाली बात इसमें नहीं है। एक्सरसाइज करते रहें, जैसा आपके ऑपरेटिंग सर्जन आपको गाइड करते हैं वैसा आप जो है वो ट्रीटमेंट कंटिन्यू कर सकते हैं। शशांक वर्मा जी का प्रश्न है कि उनको चोट लग गई थी और उसके बाद जो है वो घुटने में सूजन आ गई है। तो चोट लगने के बाद अगर घुटने में सूजन आ रही है और वो मिट नहीं रही है तो ऐसे परिप्रेक्ष्य में आपको एमआरआई स्कैन की आवश्यकता रहेगी। एमआरआई जरूर कराना चाहिए। एमआरआई से जो है आप ये गाइडेंस ले सकते हैं अपने सर्जन से कि आपको क्या कराना है और आगे चल के आपके घुटने में क्या करना चाहिए। सत्यवती जी का प्रश्न है कि उनकी मदर इन लॉ को कूल्हे के बोन के घुटनों कूल्हे की बोन का और घुटने का ऑपरेशन हुआ था, पर वो अभी ढंग से चल नहीं पा रही सपोर्ट के साथ। तो हिप जॉइंट और नी जॉइंट दोनों का रिप्लेसमेंट अगर उनको हुआ है तो डेफिनेटली एक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड केस उनका रहेगा। फिजियोथेरेपी और एक्सरसाइज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, वेट रिडक्शन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और गेट ट्रेनिंग का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मतलब जब वो चल रही है तो उनको सपोर्ट की रिक्वायरमेंट रहेगी, वॉकर की रिक्वायरमेंट रहेगी। अश्वनी यादव जी का प्रश्न है कि उनको मेनिस्केक्टमी सर्जरी जो है वो दो साल पहले हुई थी पर अभी भी दर्द होता है, तो क्या करना चाहिए? देखिए, अगर आपको मेनिसेक्टमी सर्जरी के बाद दर्द हो रहा है तो ये कई कारणों से हो सकता है। तो डेफिनेटली एक एमआरआई करा के हम देख सकते हैं कि आपकी जो अंदर की जो जॉइंट है उसकी परिस्थिति आज की डेट में क्या है और उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। आमतौर पे अगर आपके घुटने में घिसारे की तकलीफ हो रही होगी तो कंटिन्यूअस पेन रहेगा और जो पेन होगा वो रात के समय ज्यादा होने लग जाएगा। तो ये हम देखना चाहेंगे एक बार एमआरआई करा के कि क्या तकलीफ है। कई बार अगर लोकलाइज्ड डिफेक्ट आपको आ रहा है मेनिस्कस इंजरी के बाद, तो जैसे मैंने आपको बताया कि मोज़ेक प्लास्टी एक प्रोसीजर होता है जिसमें हम टाइल की तरह की सर्जरी, टाइल की तरह आपकी जो है कार्टिलेज पेस्ट कर देते हैं और उससे आपको आराम मिलता है। कई बार आपके घुटने में बेंड आ जाता है जिसको वायरस डिफॉर्मिटी बोलते हैं, आ, उन केसेस में हम हाई टिबियल ऑस्टियोटॉमी करके आपको आराम दे सकते हैं। और कई बार अगर बहुत तकलीफ नहीं होती तो कुछ मेडिसिन, कैल्शियम, विटामिन डी के सप्लीमेंट देकर भी आपको हम अच्छा रिलीफ दे सकते हैं। तो डेफिनेटली आप एक एमआरआई करा लें और हमको जो है आ, आ, उसकी रिपोर्ट सेंड करें। गोविंद गौतम जी का प्रश्न है कि ACLSurgery को छह महीने हो गए हैं और फीमर पतला हो गया है, आ, कैसे उसको गेन करें? तो अगर ऑपरेशन के बाद आपका जो है फीमर पतला हो गया है, इसके कई सारे कारण होते हैं। पहला आपकी ओरिजिनल इंजरी, जिसके कारण से एक बॉडी में इनहिबिटिंग वो होता है तो आपकी जो क्वाड्रिसेप्स मसल है वो पतली पड़ने लग जाती है। दूसरा आपकी सर्जरी, सर्जरी में भी स्पेसिफिकली जो हम ग्राफ्ट हार्वेस्ट करते हैं उसके कारण भी आपकी थाई मसल पतली पड़ जाती है। तो बेसिकली इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज है वो एक्सरसाइज करके आपकी जो मांसपेशियां उनको मजबूत करने की रिक्वायरमेंट रहती है। तो physiotherapy is number one, strengthening exercise, physiotherapy वजन के साथ करें, वेट्स लगा के करें। जितना आप स्ट्रांगली, जितना लंबे टाइम तक आप फिजियोथेरेपी करते रहेंगे वो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। डाइट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, अच्छी डाइट लें, प्रोटीन रिच डाइट लें, मिल्क मिल्क प्रोडक्ट्स लें। जिन भी डाइट्स में, जिन भी फूड मटेरियल में प्रोटीन ज्यादा होता है, कैल्शियम ज्यादा होता है, वो ज्यादा से ज्यादा लें। और जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि टाइम ज्यादा डिवोट करने की जरूरत है, आपको एक्सरसाइज के ऊपर टाइम ज्यादा डिवोट करने की जरूरत है। नॉर्मली हमने देखा है जो बिगेस्ट मिस्टेक लोग करते हैं कि वो टाइम पूरा नहीं देते हैं, सिर्फ पंद्रह मिनट बीस मिनट की आधे घंटे की एक्सरसाइज कर ली, वो यूजुअली पर्याप्त नहीं होती है। रोशनी जी का प्रश्न है कि what is the success rate of fibre tape internal brace in ACL tear? तो it is good. Fibre tape internal brace एक नई तकनीक है जो हम करते हैं और इसकी सक्सेस रेट अच्छी रहती है और जो कन्वेंशनल ACLSurgery है उसके मुकाबले इसकी सक्सेस रेट जो है वो बेहतर रहती है, इसलिए हम आजकल ऑलमोस्ट सभी केसेस में जो है फाइबर टेप ऐड कर रहे हैं। फाइबर टेप ऐड करने का एक स्पेसिफिक तरीका होता है और वो हम जो है सर्जिकल टेक्निक में ध्यान रखते हैं कि फाइबर टेप हम किस तरह से ऐड करें जिससे आपको बेस्ट, बेस्ट जो है वो लॉन्ग टर्म जो है वो रिजल्ट्स दे पाए। रोशनी जी का प्रश्न है कि which screws are best for ACLSurgery? तो ACLSurgery में कई तरह के स्क्रूज हैं जो आते हैं और हमने इस पे एक डेफिनेट वीडियो भी बनाया है और ऑलमोस्ट सारे स्क्रू अच्छे होते हैं, हर एक स्क्रू की अपनी प्रॉपर्टीज होती हैं। हमारे पास जो है अगर हम स्टार्ट करें तो मेटल स्क्रू आते हैं जिसमें स्टेनलेस स्टील के स्क्रू आते हैं, टाइटेनियम स्क्रू आते हैं, बायो एब्जॉर्बेबल स्क्रू आते हैं, पीक स्क्रू आते हैं, बायो कॉम्पोजिट स्क्रू आते हैं। बायो कॉम्पोजिट में भी एच ए मटेरियल का स्क्रू आता है और बीटा टीसीपी मटेरियल का स्क्रू आता है। तो there are all kinds of screws. आप डेफिनेटली अपने जो ऑपरेटिंग सर्जन है उनसे डिस्कस करें कि कौन सा स्क्रू आपके केस में यूज हो रहा है। पर uh, आमतौर पे यूजुअली अगर हमारे पास कॉस्ट कंस्ट्रेंट नहीं है तो बायो कॉम्पोजिट स्क्रू जो है वो हमारी मेरी फर्स्ट प्रेफरेंस रहती है अगर स्क्रू यूज करके हम सर्जरी कर रहे हैं तो।
और परंतु ऐसा नहीं है, अगर आप टाइटेनियम स्क्रू भी यूज कर रहे हैं तो उससे अच्छे रिजल्ट्स दिए जा सकते हैं। मैं बिल्कुल भी ये नहीं कहूँगा कि टाइटेनियम स्क्रू जो है वो खराब स्क्रू है, वो ये नहीं यूज करना चाहिए। मोहम्मद शाहबाज जी का प्रश्न है कि उनके शोल्डर में काफी पहले इंजरी हुई थी क्रिकेट खेलते हुए और जो है वो जो शोल्डर है वो थकान जैसा महसूस करता है। तो आइडियली आपके केस में एक एमआरआई कराना चाहिए। क्रिकेट बॉलर्स में, क्रिकेट प्लेयर्स में शोल्डर इंजरी बहुत कॉमन है। आपने देखा होगा कई सारे बड़े प्लेयर्स जो है वो शोल्डर इंजरी का शिकार रहते हैं, राइट फ्रॉम जवागल श्रीनाथ हैं, कई सारे हमारे प्लेयर्स हैं जिनको ये प्रॉब्लम रही है और आइडियली इसमें एमआरआई स्कैन जरूर कराना चाहिए। कुछ बेसिक एक्सरसाइजेज है, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज है जो आपको करनी चाहिए। स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज, वार्म अप का बहुत रोल है। आप जब भी गेम में जाएं तो उसके पहले वार्म अप एक्सरसाइज करें और उसके बाद ही गेम को स्टार्ट करें, वो बहुत जरूरी है। आ, कई बार एमआरआई में कई ऐसी चीजें आती हैं जिनको हमको करेक्ट करने की जरूरत पड़ती है, जैसे लेब्रम टेयर आ सकता है, स्लैप टेयर आ सकता है, बैंकार्ट टेयर आ सकता है। तो अगर एमआरआई में इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो कई बार हमको आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी या दूरबीन की सर्जरी के माध्यम से उसको रिपेयर करने की आवश्यकता पड़ सकती है। नीरज सिंह जी का प्रश्न है कि knee flexion in prone position. हाँ, तो knee flexion in prone position किया जा सकता है। घुटना मोड़ने की जब हम एक्सरसाइज की बात करते हैं तो तीन तरह से ये एक्सरसाइज की जा सकती है। बिस्तर पे लेट के की जा सकती है, उल्टा लेट के की जा सकती है और बैठ के की जा सकती है। तो तीनों ही तरह की फ्लेक्शन एक्सरसाइजेस का अपना रोल है और ये एक्सरसाइज जो आपके लिए हेल्पफुल रहती है। स्पेसिफिकली अगर आपको पीसीएल इंजरी है तो हम प्रोन नी इंजरी को, प्रोन नी फ्लेक्शन को ज्यादा रिकमेंड करते हैं, पर definitely it's a good technique. और हम लोग तीनों ही टेक्निक में जब भी हम फ्लेक्शन लाने की कोशिश करते हैं ऑपरेशन के बाद तो लेटे लेटे घुटना मोड़ने की एक्सरसाइज, उल्टा पेट के बल लेट के घुटना मोड़ने की एक्सरसाइज और बैठ के पांव मोड़ने की एक्सरसाइज, तीनों का रोल रहता है। आप अपने physiotherapist से और अपने ऑपरेटिंग सर्जन से कंफर्म करें और उसके अकॉर्डिंग जो है वो जो है वो हम कर सकते हैं। सुधाकर तिवारी जी का प्रश्न है, घुटने के नीचे बाएं साइड में जाम लगता है, कोई चोट नहीं लगा है। डेफिनेटली एमआरआई का रिक्वायरमेंट है। कई बार चोट लगे बिना भी आपको मेनिस्कस की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, लिगामेंट्स की प्रॉब्लम हो सकती है। डेफिनेटली एक एमआरआई कराएं, एमआरआई में जो है आपकी जो है वो चीज जो है वो क्लियर हो जाएगा। पीआरपी के बहुत से प्रश्न आ रहे हैं। जैसा मैंने आपको कहा कि पीआरपी एक एक्सपेरिमेंटल थेरेपी है, बहुत एक्सपेक्टेशंस पीआरपी से ना रखें। प्रेम अरोरा जी का प्रश्न है कि उनको घुटने में बहुत पेन है और वो ऑपरेशन कराना नहीं चाहती हैं, प्लीज बताएं कि मैं क्या करूं, मैं चार पांच दिन से फिजियोथेरेपी भी करवा रही है। तो डेफिनेटली अगर आप ऑपरेशन नहीं कराना चाहते हैं तो ट्रीटमेंट क्या होता है वो डेफिनेटली लिख लीजिए। अगर आपको घुटने का दर्द है और आप ऑपरेशन कराने में दिलचस्पी नहीं रखते हैं, खासतौर पे भी कोरोना के टाइम पे कई मरीज ऐसे होते हैं जिनको ऑपरेशन कराने में जल्द दिलचस्पी नहीं होती है, जो अपना ऑपरेशन को डीले करना चाहते हैं, तो क्या क्या करना है आप लिख लीजिए। पहला, कैल्शियम सप्लीमेंट्स आप सभी को लेने हैं, रोज की एक या दो टैबलेट कैल्शियम आपको लेनी ही लेनी है। विटामिन डी आप सभी को लेना है। विटामिन डी जो है करीबन आप नॉर्मल रोज की एक डोज में ले सकते हैं या वंस अ वीक डोजिंग में ले सकते हैं। पेन किलर मेडिसिन पेन के अनुसार आप जब भी चाहो ले सकते हो। दर्द की दवाई जैसे मैंने आपको बताया आप दर्द के अनुसार ले सकते हैं। सूजन की दवाई सूजन के अनुसार ले सकते हैं। नी कैप का प्रयोग आप कर सकते हैं, घुटने में नी कैप पहन कर रखें तो आपको थोड़ा स्टेबिलिटी रहेगा, थोड़ा बैलेंस रहेगा। आ, चलते हुए चलने की एक्सरसाइज जिसको हम गेट ट्रेनिंग बोलते हैं वो जरूरी है। फिजियोथेरेपी बहुत ही आवश्यक है। फिजियोथेरेपी घुटने में करने के कई सारे तरीके होते हैं और हमने कई सारी वीडियोस बनाई हैं कि फिजियोथेरेपी घुटने की किस तरह से की जानी चाहिए। तो घुटने की फिजियोथेरेपी की अगर हम बात करें तो घुटने में दो तरह के मांसपेशियों के ग्रुप होते हैं। एक, एक, एक घुटने के ऊपर जो ऊपर की तरफ होता है जिसको क्वाड्रिसेप्स बोलते हैं, और एक नीचे की तरफ होता है जिसको हैमस्ट्रिंग बोलते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया कि क्वाड्रिसेप जो घुटने की ऊपर वाली मांसपेशी होती है वो अगर मजबूत होती है तो घुटने पे जो लोड आता है वो कम आता है, और उस मांसपेशी को मजबूत करने के लिए आपको घुटने को दबाने की एक्सरसाइज, घुटने को लिफ्ट करने की एक्सरसाइज, और आप साथ ही साथ जो है घुटने में वजन डाल के घुटने को मोड़ने की और सीधा करने की एक्सरसाइज कर सकते हैं। इसको क्वाड्रिसेप्स एक्सरसाइज बोलते हैं। ये दो तरह से की जा सकती है, स्टैटिक क्वाड्रिसेप जिसमें आपको एक पांव को स्थिर रख के घुटने को दबा रहे हैं, और डायनेमिक क्वाड्रिसेप जिसमें आप घुटने को मोड़ रहे हैं और सीधा कर रहे हैं, मोड़ रहे हैं और सीधा कर रहे हैं। ये एक्सरसाइज आप अगेंस्ट रेजिस्टेंस भी कर सकते हैं, मतलब वजन के अगेंस्ट भी कर सकते हैं। कई बार हम आधा किलो, एक किलो, दो किलो वेट डाल के भी घुटने को मोड़ने की और सीधा करने की जो है वो एक्सरसाइज करते हैं, जिससे आपकी जो मांसपेशियां हैं वो मजबूत हो और घुटने में जो स्ट्रेंथ चली गई है वो स्ट्रेंथ आए। डाइट बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसी डाइट नहीं लें जिससे आपका वेट बढ़े, वेट को कंट्रोल में रखने की डाइट लें। स्पेसिफिकली अगर मैं रिकमेंड करूं तो मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट ज्यादा से ज्यादा मात्रा में लें। फैट डाइट या कैलोरी डाइट जो है वो कम रखें क्योंकि उससे आपका वेट जो है वो बढ़ सकता है। कैल्शियम रिच फूड में अगर हम बात करें तो ड्राई फ्रूट्स आते हैं, थोड़ा सा नॉनवेज आ जाता है। कैल्शियम में स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं तो रागी में, ज्वार में, इस तरह के जो जो दालें होती हैं उनमें कैल्शियम की मात्रा ज्यादा होती है। केले में कैल्शियम ज्यादा होता है, ब्रोकोली में ज्यादा होता है। तो कई सारे जो इस तरह के फ्रूट्स हैं या उसको आप खाने को ज्यादा लें जिसमें कैल्शियम ज्यादा हो। बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है आपके लिए कि आप सुबह या फिर शाम को धूप का सेवन जरूर करें। कम से कम जो है आपको आधे घंटे के लिए धूप का सेवन करना बहुत ही आवश्यक है। अगर आप धूप का सेवन करेंगे तो शरीर में जो है विटामिन डी बनेगा, जिससे आपको जो है वो शरीर में वीकनेस नहीं आएगी और आपकी जो कैल्शियम का मेटाबॉलिज्म है वो मेटाबॉलिज्म फास्ट हो जाएगा। ये सारी चीजों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप जो है वो नी रिप्लेसमेंट सर्जरी को या घुटने की किसी भी सर्जरी को है हम थोड़ा जो है वो डीले कर सकते हैं।
नवनीत जी का प्रश्न है कि उनकी ACL और मेनिस्कस की सर्जरी हुई थी सात अप्रैल को, कोविड के कारण वो फिजियोथेरेपी नहीं कर पा रहे हैं। तो ये एक बहुत ही जेन्युइन प्रॉब्लम है। कई सारे हमारे मरीज, हमने भी जिनको ऑपरेट किया है, वो सब मरीज अब यही प्रश्न पूछते हैं कि उनके physiotherapist नहीं आ पा रहे हैं, फिजियोथेरेपी नहीं हो पा रही है। तो फिजियोथेरेपी बेसिकली मैं सब मरीजों को ये समझाता हूँ कि फिजियोथेरेपी जो है वो एक तरह की physiotherapist जो है एक तरह के टीचर की तरह, एक तरह के गाइड की तरह है आपको। अगर आपको एग्जाम पास करना है तो आपको सेल्फ स्टडी करनी होगी, ठीक है। टीचर जो है वो आपको गाइड कर सकता है, आपको रास्ता दिखा सकता है, परंतु जो मेहनत है वो आपको खुद को करनी पड़ेगी। तो do your physiotherapy on your own, there are many videos available, हमारे भी कई वीडियोस हैं फिजियोथेरेपी के ऊपर, वो आप देख सकते हैं। अपने डॉक्टर से संपर्क में रहें कि किस तरह की फिजियोथेरेपी करनी है, क्योंकि हर मरीज में थोड़ी थोड़ी फिजियोथेरेपी में डिफरेंस होता है। फिजियोथेरेपी में बेसिकली जैसे मैं बताता हूँ आपको कि घुटना दबाने की एक्सरसाइज, घुटना मोड़ने की एक्सरसाइज, पूरा का पूरा पाँव लिफ्ट करने की एक्सरसाइज, जिसको स्ट्रेट लेग रेजिंग बोलते हैं, एसएलआर बोलते हैं, ये सारे जो है वो आप कर सकते हैं। अगर ये आप रेगुलरली करेंगे तो जो है वो धीरे धीरे आपकी मांसपेशी स्ट्रांग हो जाएगी। दो चीजें आपको अपने सर्जन से कंफर्म करनी है, घुटना कब मोड़ना स्टार्ट करना है और किस स्पीड से मोड़ना है, और वजन कब डालना है और किस स्पीड पे आपको उसमें आगे बढ़ना है। ये दो चीजें अपने सर्जन से जरूर कंफर्म कर लें और उसके अकॉर्डिंग आप खुद से एक्सरसाइज करें। जैसा मैंने आपको बताया था, सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा और रेस्ट नहीं रहना, रेस्ट पे नहीं रहना है। आपको ऑपरेशन के बाद रेस्ट नहीं करना है। You have to be active, you have to be at home but be active. Exercise जो है बराबर करते रहें, बैठे बैठे भी आप पाँव का मूवमेंट करने की एक्सरसाइज जो है वो करते रहे। बीनू जो बीनू गुप्ता जी का प्रश्न है टिबियालिस पोस्टीरियर डिसफंक्शन के बारे में। टिबियालिस पोस्टीरियर डिसफंक्शन जो होता है वो एक तरह की ऐसी प्रॉब्लम होती है जिसमें आपके जो पंजा होता है वो पहले तो नॉर्मल होता है पर धीरे धीरे वो फ्लैट हो जाता है। तो उम्र के साथ साथ लेडीज में ये प्रॉब्लम ज्यादा देखने को मिलती है। टाइम के साथ साथ आपके पंजा जो है वो इस तरह से, पंजे में एक आर्च होना चाहिए, परंतु ये आर्च जो है वो फ्लैट हो जाता है। तो फ्लैट फुट पहले नहीं था पर अब हो गया है। तो ये इस बात का द्योतक है कि आपको टिबियालिस पोस्टीरियर डिसफंक्शन आ रहा है और इस तकलीफ को हम एक सर्जरी करके ठीक कर सकते हैं। इसमें इसमें स्टेजिंग के हिसाब से सर्जरी होती है, स्टेज वन, स्टेज टू और स्टेज थ्री, और तीनों में अलग अलग सर्जरी होती है। तो डेफिनेटली हमने इस पर एक वीडियो बनाया, उसको उसको हम डेफिनेटली अपलोड करेंगे आपकी इस प्रॉब्लम के लिए। दिनेश गोयनका जी का प्रश्न है पार्शियल ACL टेयर के बारे में। पार्शियल ACL टेयर्स जो होते हैं उनमें सर्जरी की जानी चाहिए या नहीं की जानी चाहिए? बहुत ही वैलिड प्रश्न है। फिफ्टी परसेंट यूजुअली हमारा एक ग्रॉस गाइडलाइन रहता है। अगर आपके जो रेशे हैं वो पचास परसेंट से अधिक डैमेज है तो आइडियली हम सर्जरी का रिकमेंड करते हैं। पचास परसेंट से कम रेशे अगर डैमेज है तो आप फिजियोथेरेपी एक्सरसाइज की कोशिश कर सकते हैं। इसका डिटर्मिनेशन, इसको कैसे डिसाइड किया जाता है? एमआरआई के बेसिस पे। तो आप अपना एमआरआई हमारे साथ शेयर करें, एमआरआई की फिल्म शेयर करें, तो हम एग्जैक्टली बता पाएंगे कि आपके केस में क्या किया जाना चाहिए।
कई पेशेंट्स हमसे PRP role in partial ACL tear बोलते हैं, तो ये भी एक बहुत ही एक्सपेरिमेंटल चीज है। आज तक कोई भी ऐसी स्टडी नहीं आई है जिसने ये प्रूव किया हो कि पीआरपी इंजेक्शन देने से ACL के पार्शियल टेयर्स हील होते हैं। तो ये एक्सपेरिमेंटल थेरेपी है, आप इसको ट्राई कर सकते हैं, पर अगेन जैसा कि मैंने आपको कहा था कि इससे बहुत एक्सपेक्टेशन ना रखें, ये आपके केस में काम करे इसकी संभावना काफी कम रहती है। फिजियोथेरेपी एक्सरसाइजेस मेन स्टे है और कई बार पार्शियल ACL टेयर्स में हम लोग आजकल एक नई टेक्निक कर रहे हैं जिसमें आपका जो लिगामेंट, पहले क्या करते थे कि अगर आपका आधा लिगामेंट टूट जाता है तो भी उस लिगामेंट को निकाल देते हैं, नॉर्मल लिगामेंट को भी निकाल देते थे और नया लिगामेंट डाल देते थे। परंतु आज हमारे पास एक ऐसी टेक्निक अवेलेबल जिसको हमारी भाषा में ऑगमेंटेशन बोलते हैं। तो आपका जो लिगामेंट 50% बचा हुआ है उसको हम छेड़ते नहीं है, वो वैसा का वैसा ही रहता है और उसके अलावा उसके अलावा एक्स्ट्रा लिगामेंट हम लगा देते हैं, तो इसको ACL ऑगमेंटेशन की सर्जरी बोलते हैं। तो पार्शियल टेयर 50% के आसपास अगर आपका लिगामेंट में इंजरी है तो मैं मानता हूं कि ACL रिकंस्ट्रक्शन की बजाय ACL ऑगमेंटेशन सर्जरी अगर हम करेंगे तो आपको लॉन्ग टर्म में रिजल्ट ज्यादा अच्छे रहेंगे, क्योंकि जो आपके ओरिजिनल फाइबर है वो ओरिजिनल फाइबर है और उनमें आपको जो बैलेंस है, प्रोप्रियोसेप्शन है, अच्छा मिलेगा। और ऐसे मरीजों में जिनमें हम ऑगमेंटेशन किया है उनमें रिजल्ट जो है वो रिकंस्ट्रक्शन के मुकाबले में काफी अच्छे रहते हैं। निर्मला जी का प्रश्न अगेन पीआरपी के बारे में है, घुटने में आवाज आती है, यंग एज में पीआरपी कराना चाहिए नहीं कराना चाहिए? मैंने बताया आपको, आप कराना चाहते हैं करा सकते हैं, पर बहुत एक्सपेक्टेशन मत रखिएगा। अधिकांश पेशेंट्स में पीआरपी से बहुत अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। ACL कंप्लीट टेयर आ रहा है तो क्या करना चाहिए? ACL कंप्लीट टेयर आ रहा है तो आप अपनी स्टेज को डिफाइन कीजिए, कब है, आपको कितनी इंजरी है, कितने सिम्टम्स हैं। अगर तकलीफ ज्यादा है, आपको परेशानी ज्यादा है, सूजन ज्यादा है और इंस्टेबिलिटी की तकलीफ रहती है, तो बहुत सोचे नहीं, इसमें आर्थ्रोस्कोपिक ACL रिकंस्ट्रक्शन सर्जरी जो होती है वो बहुत ही सक्सेसफुल सर्जरी होती है और वो जो है आप प्लान कर सकते हैं। कुणाल साहू जी का प्रश्न है कि इनका घुटना जाम हो गया है फीमर फ्रैक्चर की वजह से, तो ये एक बहुत ही आम प्रॉब्लम है। फीमर फ्रैक्चर में डिस्टल फीमर प्लेटिंग किया जाता है और जब भी ये प्लेटिंग की सर्जरी की जा सकती जाती है तो आपका घुटना जाम हो सकता है। अगर किसी भी सर्जरी के बाद आपका घुटना जाम हो गया है तो आइडियली आपको उसको जाम को खोलने के लिए फिजियोथेरेपी और एक्सरसाइज करनी चाहिए। अगर आप एक्सरसाइजेस रेगुलरली करते हैं, नियमित रूप से करते हैं, तो आमतौर पे ये तकलीफ जो है वो नहीं आएगी या ठीक हो जाएगी। परंतु कुछ पेशेंट्स ऐसे दुर्भाग्यवश रह जाते हैं जिनको डेफिसिट रह जाता है, मतलब घुटने का जो मूवमेंट है वो पूरा नहीं आ पाता है। तो ऐसे मरीजों को घबराने की, निराश होने की कतई आवश्यकता नहीं है। हमारे पास इसके लिए आर्थ्रोस्कोपिक आर्थ्रोलाइसिस नाम की एक एडवांस सर्जरी अवेलेबल है, जिसमें हम आपका घुटना जितना मुड़ रहा है उससे ज्यादा उसको मोड़ सकते हैं। तो जाम घुटने के लिए आर्थ्रोलाइसिस सर्जरी की जा सकती है, जिसमें आपकी जो एग्जिस्टिंग मूवमेंट है, जितना आपका मूवमेंट आ रहा है उसको हम बढ़ा सकते हैं। कई पेशेंट्स हमको ये सवाल पूछते हैं कि डॉक्टर साहब हंड्रेड परसेंट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो हम हमारा हमारा उसमें वो ये, ये रहता है कि जो भी हमारे पास मरीज आता है उनमें हंड्रेड प्रतिशत पेशेंट पे हम रिजल्ट दे पाते हैं। रिजल्ट का अभिप्राय ये है कि आपका जो मूवमेंट जितना आप हमारे पास लेके आते हो उससे ज्यादा हमारे पास से आप लेके जाओ। तो अधिकांश मरीजों में हम इंप्रूवमेंट आपको करके दे सकते हैं। ये इंप्रूवमेंट किसी मरीज में तीस परसेंट, किसी में साठ परसेंट, किसी में नब्बे परसेंट, नब्बे डिग्री तक रह सकता है, depending on different different patient. अगर आप जो है आपका कितना मूवमेंट आया है वो रहता है। परंतु डेफिनेटली अगर घुटना जाम है, घुटना अटक गया है, अब घुटने का जाम होना दो तरह का हो सकता है। एक कि आपका घुटना जो है वो पूरा सीधा नहीं हो रहा है और एक पूरा मुड़ नहीं रहा है। तो दोनों ही दोनों ही परिस्थितियों में ये सर्जरी महत्वपूर्ण है। अगर आपका घुटना पूरा मुड़ नहीं रहा है तो भी हम उसका मोड़ना बढ़ा सकते हैं, और अगर पूरा सीधा नहीं हो रहा है तो भी हम उसका सीधा होना बढ़ा सकते हैं। परंतु घुटना मोड़ने में ये सर्जरी ज्यादा हेल्पफुल है, घुटना सीधा करने में थोड़ी कम हेल्पफुल है। परंतु ये दोनों ही परिस्थितियों में, और कई मरीजों को ऐसा होता है कि घुटना मुड़ता भी नहीं, सीधा भी नहीं हो रहा, दोनों ही तकलीफें हैं, तो उस परिस्थिति में भी हम आपको इंप्रूवमेंट दे सकते हैं, घुटना मोड़ना भी बढ़ा सकते हैं और घुटना सीधा होना भी बढ़ा सकते हैं। तो ये जो चीज है। अच्छा, कई मरीज हमको ये पूछते हैं कि डॉक्टर साहब ये जो सर्जरी करोगे ये आप दूरबीन से करोगे या खोल के करोगे? तो ये एक जो है एक इसका सर्जिकल पैटर्न होता है जो हम फॉलो करते हैं। जब भी ये सर्जरी की जाती है तो ये सर्जरी एक सीक्वेंस में की जाती है। पहले हम दूरबीन डाल के देखते हैं, दूरबीन से साफ करते हैं, फिर अगर रिक्वायरमेंट होता है तो उसको थोड़ा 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 खोल के हम आगे बढ़ते हैं। तो सीक्वेंशियल हम ये सर्जरी करते हैं। तो अधिकांश मरीजों में हम कोशिश करते हैं कि दूरबीन से कर दें, परंतु कई बार क्या होता है कि जोड़ के अंदर नहीं होते, ऊपर की तरफ तकलीफ होती है, तो हमको थोड़ा खोल के हल्की सी सर्जरी करने की आवश्यकता पड़ सकती है। ऑस्टियोआर्थराइटिस के बारे में कई सारे प्रश्न हैं। ऑस्टियोआर्थराइटिस जो है वो घुटने का घिसारा होता है। ये कॉमन प्रॉब्लम है जो उम्र के साथ होती है। अनफॉर्चुनेटली आज की डेट में ये कई सारे यंग एज में भी ये तकलीफ हमको देखने को मिल रही है। कई मरीजों को कम उम्र में भी ऑस्टियोआर्थराइटिस घुटने की घिसारा हो रहा है। ये सीडेंटरी एक्टिविटी के कारण ज्यादा होता है। जो मरीज काम नहीं करते उनमें ज्यादा देखा जा, देखा जाता है। जो लेडीज हाउसवाइफ हैं उनमें ज्यादा देखा जाता है, काम करने वाली लेडीज में कम है। तो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अपनी डेली एक्टिविटी बनाकर रखें, रूटीन बनाकर रखें। एक्सरसाइज और वर्क is very important. अपने रूटीन में एक्सरसाइज और वर्क जितना आप कर सकते हैं उतना करते रहें। घुटना दबाने की एक्सरसाइज, मोड़ने की, सीधा करने की एक्सरसाइज करते रहें। एरोबिक एक्सरसाइज किसी भी फॉर्म में अगर आप कर रहे हैं तो कर सकते हैं। Walking is very good for you, walking अगर आप कर रहे हैं तो कर सकते हैं। अगर आप घुटने को यूज नहीं कर रहे हैं तो क्या होता है कि आप, अगर आपकी एक्टिविटी नहीं है, आप घर पे बैठे बैठे आराम कर रहे हैं, रेस्ट कर रहे हैं, तो आपकी जो मांसपेशियां वो भी कमजोर हो जाती हैं, तो वो घुटने का लोड नहीं ले पाती हैं और आपको जो है ऑस्टियोआर्थराइटिस जो है वो प्रोटेक्शन जो होता है वो नहीं मिलता है।
साथ ही साथ डाइट का भी फर्क पड़ता है। अगर आप डाइट भी अच्छी नहीं ले रहे हैं तो भी ये तकलीफ है, दूध आप नहीं पी रहे हैं तो भी ये तकलीफ पड़ेगी। तो ये सारी चीजों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो प्रॉब्लम धीरे-धीरे करके कम हो जाएंगी। मिथुन पाल जी का प्रश्न है कि ACLSurgery को साढ़े पांच महीने हो चुके हैं और उनके घुटने में दोनों ही तरफ क्रैकलिंग साउंड आता है। आमतौर पे क्रैकलिंग साउंड थोड़ा बहुत आ सकता है, अगर ये दर्द के बिना है तो इसमें घबराने वाली बात नहीं है। अगर आपको बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है तो डेफिनेटली हम उसको इवेल्युएट कर सकते हैं। आप अपनी जो रिपोर्ट्स वगैरह हैं वो हमको शेयर कर देंगे तो हम आपको, आपको गाइड कर देंगे। जीवन कुमार जी का प्रश्न है कि उनको ACL टेयर हुआ था और फिजियोथेरेपी से रिकवरी होगी ऐसा उनका अनुमान था, पर अभी उनका घुटना लूज हो गया और पेन कर रहा है। तो डेफिनेटली आप बहुत कंफ्यूज ना हो। अगर घुटने में लचक है, घुटने में दर्द है, घुटने में दर्द आपको रह रहा है, चलने में तकलीफ हो रही है, घुटना लॉक हो रहा है, ऐसी मैकेनिकल प्रॉब्लम्स अगर आपको रह रही हैं तो एक जो है छोटी दूरबीन की सर्जरी, जिसको हम आर्थ्रोस्कोपिक ACLSurgery बोलते हैं और जो हम कई सारी एडवांस तकनीक से करते हैं, वो करके आपकी तकलीफ को हम ठीक कर सकते हैं। इसमें बहुत कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप ये सर्जरी हम करवाते हैं तो इसमें हम आपको अच्छे रिजल्ट दे सकते हैं और ये जो छोटी-मोटी प्रॉब्लम्स हैं ये जो है वो ठीक हो जाती है। <laughs> एक बहुत ही इंटरेस्टिंग Question है संगमेश जी का, what is the expiry date of titanium screws? तो एक्सच कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती है। एक्सपायरी डेट यूजुअली जो है वो आ, आ, किसी भी जो मेडिसिन की होती है वो पैकेजिंग की रहती है। तो एक्सपायरी का मतलब ये होता है कि जब भी कोई भी इम्प्लांट प्रोड्यूस किया जाता है तो उसके ऊपर एक एक्सपायरी डेट लिख दी जाती है। वो इसलिए खास तौर पर होती है कि वो जो उसकी स्टेरिलिटी है वो मेंटेन रहे उस टाइम तक। तो एक्सपायरी डेट यूजुअली ऐसा कुछ होता नहीं है, पर एक्सपायरी डेट का अभिप्राय ये होता है कि वो उस उत, उतने पीरियड में हमने जब भी जब भी इम्प्लांट प्रोड्यूस कर होता है तो जो इम्प्लांट प्रोडक्ट प्रोड्यूसर्स होते हैं वो उसके ऊपर एक्सपायरी डेट डाल देते हैं। That means कि ये जैसे तीन, तीन साल है या दो साल है उसके भीतर इसको यूज किया जाना चाहिए। एज सच कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती है। अगर आप लाइफ की बात कर रहे हैं तो टाइटेनियम जो स्क्रू होते हैं वो लाइफ लॉन्ग रहते हैं। तो टाइटेनियम स्क्रू परमानेंट स्क्रू होते हैं, ये bone में रह सकते हैं और टाइटेनियम एक इनर्ट मटेरियल होता है, यूजुअली आपको प्रॉब्लम नहीं करता है, उससे कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए।
महेंद्र जी, महेंद्र सिंह जी का प्रश्न है कि टिबिया का ऑपरेशन हो गया है और टिबिया में रॉड लगा दी है, फिबुला को छोड़ दिया है, तो that is fine. Normally इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, एक नॉर्मल परिस्थिति है। अगर घुटने में मुड़ने की प्रॉब्लम है तो आप हमसे संपर्क डेफिनेटली कर सकते हैं। हड्डी जुड़ने के लिए आप सीरियल रूप से एक्सरसाइज कराते रहें तो हमको ये आइडिया लगेगा कि आपकी हड्डी जो है वो जुड़ रही है या नहीं जुड़ रही है। सुनील कुमावत जी का प्रश्न है कि उनके राइट शोल्डर में छह साल पहले जिम में एक्सरसाइज करने से तकलीफ हो गई थी और अभी भी वो दर्द हो रहा है। तो डेफिनेटली आपके केस में एक एमआरआई की रिक्वायरमेंट है। अगर जिम में एक्सरसाइज करने के बावजूद बाद या कोई भी और हैवी एक्टिविटी करने के बाद आपको जो है कंधे में दर्द आ गया है या कंधे में जर्क आ गया है, तो ऐसा हो सकता है कि कंधे के अंदर की जो स्नायु होती है जिसको हम लेब्रम बोलते हैं या तो रोटेटर कफ बोलते हैं, उसमें इंजरी उस समय आई हो। अगर ऐसा होता है तो उसके लिए आइडियली हम कई सारे ट्रीटमेंट थेरापेटिक प्रोसीजर्स कर सकते हैं। तो आपके केस में डेफिनेटली एक एमआरआई करके उसके अकॉर्डिंग हम डिसाइड करेंगे कि आगे जो है हम क्या कर सकते हैं। अर्जुन सिंह जी का प्रश्न है कि पीसीएल टेयर में कब तक सर्जरी से कंप्लीट क्योर हो सकता है? तो पीसीएल सर्जरी एक मेजर सर्जरी होती है ACLSurgery की तुलना में। पीसीएल सर्जरी में रिकवरी टाइम ACLSurgery की तुलना में ज्यादा रहता है। पीसीएल सर्जरी में ऑपरेशन के बाद आपको हम स्लो मोबिलाइजेशन करते हैं ACL इंजरी की तुलना में। तो यूजुअली हम ये मान के चलेंगे कि तीन से चार महीने यूजुअली आपको लगेंगे पीसीएल सर्जरी की रिकवरी में मिनिमम। और खास साथ ही साथ पीसीएल इंजरी में हम एक स्पेशल ब्रेस भी देते हैं जो आपको सपोर्ट का काम करती है और आपके लिगामेंट को ढीला पड़ने से रोकती है। आमतौर पे ACL इंजरीज में जो रिजल्ट होते हैं वो एक्सीलेंट आते हैं। पीसीएल इंजरीज में रिजल्ट जो है वो गुड से वेरी गुड तक हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं। अभय निरंजन जी का प्रश्न है मेनिस्कस रूट टेयर के बारे में। मेनिस्कस रूट टेयर को बहुत गंभीरता से लें, ये एक गंभीर बीमारी है और मेनिस्कस रूट टेयर अगर आपको हो रहा है तो आपके घुटने में भविष्य में घिसारा आने की प्रवृत्ति, घिसारा आने की चांसेस काफी ज्यादा रहेंगी। अगर आपके घुटने में मेनिस्कस रूट टेयर है तो ये मान के चले कि घुटने में मेनिस्कस है ही नहीं। मेनिस्कस रूट टेयर होने की वजह से आपका घुटना बाहर, जो मेनिस्कस है वो बाहर की तरफ खसक जाता है और हड्डी जो है ऊपर नीचे टकराने लग जाती है। तो मेनिस्कस रूट टेयर को गंभीरता से लें, ये एक पुअर प्रोग्नोस्टिक डिजीज है। इसका मतलब ये कि तेजी से बढ़ती है और घुटने में घिसारा को करती है। तो इस तकलीफ में आर्थ्रोस्कोपिक मेनिस्कस रूट रिपेयर एक बहुत ही सक्सेसफुल सर्जरी है। इसमें हम जो गद्दी अपनी जगह से फट गई है उसको वापस अपनी जगह पे लाके टाके मार के रिपेयर करने की चेष्टा करते हैं, जिसको arthroscopic meniscus root repair surgery बोलते हैं, जो अपने आप में एक सक्सेसफुल सर्जरी है। परंतु इस सर्जरी के बाद लंबे समय तक आपको इमोबिलाइजेशन रखने की और वेट बियरिंग प्रिवेंट करने की जो है हम सलाह देते हैं। तो लंबे समय तक जो है आपको थोड़े टाइम तक, एक से डेढ़ महीने तक आपको वॉकर के साथ चलने की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है।
और वजन नहीं देने की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, परंतु जो मैसेज मैं देना चाहता हूं कि अगर मेनिस्कस रूट टेयर आपको आ रहा है तो उसको गंभीरता से लें, उसको हल्के में नहीं लें, अपने डॉक्टर्स को दिखाएं। और मेनिस्कस रूट टेयर जो है अगर आपको है तो मेनिस्कस रूट टेयर को ऑपरेट करके उसको आर्थ्रोस्कोपिक मेनिस्कस रूट रिपेयर की सर्जरी करने की आवश्यकता अधिकांश पेशेंट में रहेगी। संगमेश जी ने अपना क्लेरिफिकेशन दिया है एक्सपायरी डेट का, तो कितने टाइम तक रह सकता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर टाइटेनियम स्क्रू है तो लाइफ लॉन्ग आपकी बॉडी में रह सकता है, कोई यूजुअली प्रॉब्लम्स नहीं होती है। परंतु अगर आप निकलवाना चाहें तो साल, दो साल, तीन साल बाद उसको निकला सकते हैं। हम रूटीन में टाइटेनियम स्क्रू निकलवाने की सलाह नहीं देते। अविनाश अविनाश जी का प्रश्न है कि डिस्टल फीमर सर्जरी के बाद उनका घुटना सिर्फ 25 डिग्री मुड़ रहा है। तो ये जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कॉमन प्रॉब्लम होती है। अगर डिस्टल फीमर सर्जरी के बाद आपका घुटना मुड़ नहीं रहा है तो हम उसको एक आर्थ्रोलाइसिस की सर्जरी करके मोड़ सकते हैं और आपका जो जितना घुटना अभी मुड़ रहा है उससे बेहतर हम आपको घुटना मोड़ के दे सकते हैं। 25 डिग्री पे आप नॉर्मली अपना डे टू डे का काम नहीं कर पाओगे। अगर ये मूवमेंट बढ़ जाता है, सपोजिटली 50 डिग्री, 70 डिग्री या 90 डिग्री होता है, तो आपके डे टू डे की एक्टिविटी जो है वो एटलीस्ट आप कर पाओगे और आपको चलने फिरने में काफी रिलीफ मिलेगा। इसको आर्थ्रोलाइसिस की सर्जरी बोलते हैं। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप अपने जो मेडिकल रिपोर्ट्स वगैरह हैं वो हमारे साथ शेयर कर देंगे तो मैं आपको बता दूंगा कि एग्जैक्टली जो है वो आपको क्या करने की रिक्वायरमेंट रहेगी। जिग्नेश कापड़िया जी का प्रश्न है कि सर्जरी को डेढ़ साल हो गया है, वो रेगुलर एक्सरसाइज कर रहे हैं परंतु स्ट्रेंथनिंग नहीं आ पा रही है। तो मैं जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था, आपके केस में रिगरस फिजियोथेरेपी रजिस्टर्ड मतलब वजन के साथ फिजियोथेरेपी करने की रिक्वायरमेंट और डाइट बढ़ाने की रिक्वायरमेंट है। तो प्रोटीन रिच डाइट लें, बीसीएए करके एक प्रोटीन आता है वो आप ले सकते हैं, प्रोटीन एक्स सप्लीमेंट या वे प्रोटीन सप्लीमेंट्स मार्केट में अवेलेबल है वो लीजिए। डाइट में जो है प्रोटीन का इंटेक इंक्रीज कीजिए और रजिस्टर्ड फिजियोथेरेपी कीजिए, मतलब जो वजन लगा के कसरत करेंगे तो आपकी जो रिकवरी है वो ज्यादा आएगा, रिकवरी ज्यादा आएगी और आपकी जो मांसपेशी कमजोर हो रही है वो आप उसको बिल्डअप कर पाओगे। आप जिम ज्वाइन कर सकते हैं और जिम जाके जो स्पेसिफिकली क्वाड्रिसेप्स और हैमस्ट्रिंग्स बढ़ाने की, उनको स्पेसिफिक एक्सरसाइज करने की जो कसरत है वो आप डेफिनेटली स्टार्ट कर सकते हैं। अ, अगला प्रश्न है कि पीसीएल कंप्लीट टेयर फिजियोथेरेपी करने से कितने महीनों में ठीक हो जाएगा? तो नहीं ठीक होगा। अगर कंप्लीट पीसीएल टेयर है वो फिजियोथेरेपी करने से ठीक हो जाए ऐसी संभावना काफी कम है।
अगला प्रश्न, मैं एक फाइनल प्रश्न ले रहा हूं रोटेटर कफ इंजरी के बारे में। रोटेटर कफ इंजरी जो होती है, कंधे की जो स्नायु होती है उसके टूट जाने के कारण होती है। कई मरीजों को जो है, आ, कई मरीज ऊंचाई से गिर जाते हैं और हाथ के बल उनका लोड आ जाता है और उस लोड आ जाने के कारण कंधे में दर्द हो जाता है और कंधे में वीकनेस आ जाती है। वीकनेस का मतलब ये होता है कि जब आप हाथ ऊपर ले जाने की कोशिश करेंगे तो ये आप हाथ ऊपर नहीं ले जा पाएंगे। तो इसका अभिप्राय ये है कि आपके कंधे के अंदर की जो स्नायु है उसमें डैमेज हो सकता है। इसका जो कंफर्म है, कंफर्म टेस्ट है, वो आप जो है आ, एक एमआरआई स्कैन के माध्यम से कर सकते हैं। तो एमआरआई स्कैन जो है वो इसका बेस्ट टेस्ट है। एमआरआई स्कैन करा के आप एग्जैक्ट जो है जानकारी ले सकते हैं कि आपको आ, कुछ सर्जरी या कुछ प्रोसीजर करने की आवश्यकता है, आवश्यकता है या नहीं। अगर कंप्लीट रोटेटर कफ आपको टेयर आता है तो उसमें आर्थ्रोस्कोपिक रोटेटर कफ रिपेयर करके हम काफी अच्छी रिजल्ट्स दे सकते हैं। सुरेंद्र जैन जी का प्रश्न है, ये इंदौर से हैं, 28 साल की इनकी उम्र है और उनके घुटने में और पिंडलियों में पूरे दिन दर्द रहता है। उनका एज 70 साल है। डेफिनेटली अगर आपको दोनों घुटनों में दर्द रहता है तो अपने कैल्शियम विटामिन डी लेवल्स कराइए। कई बार कैल्शियम, विटामिन डी या विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण ऐसा हो सकता है और उसके कारण से ये प्रॉब्लम आपको रह सकती है। तो ये एक टेस्ट करा लें, टेस्ट की रिपोर्ट्स हमारे साथ शेयर करें तो हम आपको थोड़ा सा गाइड कर पाएंगे। हरीश कुमावत जी का प्रश्न है, उन, हम, हमने उनकी लेटरल मेनिस्कस की सर्जरी करी, करी थी, 10 वीक हो गए हैं और उनको 120 डिग्री मूवमेंट आ गया है और शेप आने में कितना टाइम लगेगा? तो it is a very good question. आपकी जो घुटने की शेप है वो ऑपरेशन के बाद थोड़ी सी चेंज हो सकती है, ये एक नॉर्मल फिनोमिनन होता है। तीन महीने के बाद, ढाई से तीन महीने के बाद आप नॉर्मल एक्टिविटी करने के लिए अलाउ कर दिए जाते हो। तो नॉर्मल चलना फिरना, normal activity, normal knee bending आपको अलाउ कर दिया जाता है। धीरे धीरे जैसे जैसे आप अपने नॉर्मल रूटीन में आते हो, हम चाहते हैं कि आप नॉर्मल वॉक करना स्टार्ट कर दें। करीबन इस स्टेज पे आप करीबन आधा किलोमीटर से एक किलोमीटर की वॉक नॉर्मली कर सकते हैं, चल सकते हो, घूम सकते हो। अगर ये काम आप रेगुलरली करेंगे तो यूजुअली आपका जो घुटने का शेप है वो धीरे धीरे आने लग जाएगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, जैसे मैंने आपको पहले भी बताई कि जो क्वाड्रिसेप्स एक्सरसाइजेज है वो करते रहें, क्योंकि मांसपेशियां कमजोर पड़ जाती हैं तो उसके कारण भी आपके घुटने का शेप खराब होता है। तो एक्सरसाइज जो है वो रेगुलर जो है वो आप करते रहें तो आपको जो हम प्रॉब्लम जो है वो उससे हम ठीक कर सकते हैं। चित्रहार जी का प्रश्न है कि इनकी दो टाइम जो है वो सर्जरी वाराणसी में हुई है और इनके घुटने में और हड्डी में दर्द रहता है। तो आपके केस में डेफिनेटली हम रिव्यू करने की कोशिश करेंगे। आप अपनी रिपोर्ट्स वगैरह जो हमारे साथ शेयर कर दीजिए। कई केसेस में जो है डिफरेंट प्रॉब्लम हो सकती है। कई बार आपके घुटने के अंदर घिसारा हो सकता है, घुटने के अंदर जो कार्टिलेज है उसमें लॉस हो सकता है, जिसके कारण से जो है वो इम्प्रूवमेंट ना आ रहा हो। तो वो मैं स्पेसिफिकली पर्सनली जो है आपका जो है वो जो ट्रीटमेंट है वो एक बार चार्ट आउट कर सकता हूँ।
हर्षिता जी का प्रश्न है कि गर्दन में उनको दर्द रहता है और गर्दन सीधा करने में उनको तकलीफ रहता है। ये एक लास्ट Question है जो हम ले रहे हैं। गर्दन में तकलीफ जो है वो एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। गर्दन में स्पाज्म आना, लंबे टाइम तक बैठना, टीवी देखना या कंप्यूटर वर्क करने के कारण ज्यादा हो सकता है। तो अगर आपको ऐसा हो रहा है तो सबसे पहले अपना गेट इंप्रूव कीजिए, पॉस्चर इंप्रूव कीजिए, सीधा बैठ के टीवी देखिए या लैपटॉप पे काम कीजिए। बार बार पोजीशन टर्न ये चेंज ना करें, इसका खास आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। आ, तो दोस्तों आ, एक लास्ट Question हम ले रहे हैं इमरान खान जी का। उनकी सर्जरी को दो महीने हो चुके हैं और घुटना अंदर बाहर हिल रहा है, तो क्या करना पड़ेगा? यूजुअली दो महीने अगर आपकी सर्जरी को हुए हैं तो फिजियोथेरेपी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस स्टेज पे फिजियोथेरेपी बहुत इंपॉर्टेंट है। अपने ऑपरेटिंग सर्जन से परामर्श लें, अपने physiotherapist से परामर्श लें। अच्छे से अगर आप फिजियोथेरेपी करेंगे तो बहुत अच्छे टाइम है आपके पास रिकवरी आने का। हम ये मानते हैं कि कोई भी अगर आपकी सर्जरी हुई है तो रिकवरी में आपको चार से छह महीने का टोटल समय लग सकता है, तो बिल्कुल अधीर ना हो। I hope and I wish you the best कि आपको अच्छे से अच्छी रिकवरी आए। सो uh, बीनू गुप्ता जी का लास्ट एक प्रश्न हम सॉल्व करेंगे। Tibialis posterior tendon grade one usually अगर इंजरी होती है तो ग्रेड वन इंजरी में हम यूजुअली जो है uh, आपको ग्रेड वन इंजरी होती है तो हम उसके लिए जो टेंडन है उसको डिब्राइडमेंट या टेंडन को साफ कर सकते हैं। ग्रेड टू इंजरी में हम आपका जो फ्लेक्सिबल फ्लैट फुट है उसको रीअलाइन करने की कोशिश करते हैं। ये रीअलाइनमेंट हम तीन तरह से करते हैं। पहला एफडीएल टेंडन ट्रांसफर, आपका जो टिबियालिस पोस्टीरियर है वो काम नहीं कर रहा है तो उसकी जगह हम एफडीएल मसल डाल देते हैं और एफडीएल मसल का टेंडन ट्रांसफर करते हैं। साथ ही साथ हम कैल्केनियल ऑस्टोटमी करते हैं, कैल्केनियल डिस्प्लेसमेंट ऑस्टोटमी, जिससे आपका जो एड़ी है वो बाहर की तरफ जा रही है उसको अंदर की तरफ लाने की कोशिश करते हैं। उसके साथ साथ ही हम स्प्रिंग लिगामेंट रिकंस्ट्रक्शन करते हैं और कई बार अगर डिफॉर्मिटी बहुत ज्यादा है तो लेटरल कॉलम को हम लेंथन करेंगे या तो मिडल कॉलम को शॉर्टन करेंगे, डिपेंडिंग ऑन द प्रोसीजर. और अगर ग्रेड थ्री या ग्रेड फोर इंजरी है तो फिर ट्रिपल आर्थ्रोडेसिस या लिमिटेड आर्थ्रोडेसिस करते हैं, जिसमें अगर आर्थराइटिस या घिसारा हो चुका होता है तो हम उसको ट्रीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा रहा आज आप लोगों के बीच में ये सेशन और it was my pleasure to be with you. आपको अगर और कोई भी प्रश्न है तो आप हमको डेफिनेटली कमेंट बॉक्स पे तो लिख ही सकते हैं। हमारे पर्सनल व्हाट्सएप नंबर पे एक व्हाट्सएप मैसेज के माध्यम से व्हाट्सएप पे आप अपनी रिपोर्ट शेयर कर सकते हैं, nine double two seven nine zero one nine eight zero. Personal phone calls usually व्यस्तता के कारण मैं रिसीव नहीं कर पाऊंगा, तो सॉरी फॉर दैट, पर डेफिनेटली अगर जो भी पेशेंट रहेंगे उनको हम फोन पे डेफिनेटली गाइडेंस दे देंगे। प्राइमरी पेशेंट्स हम यूजुअली नहीं लेते हैं, तो यूजुअली जो पेशेंट इन्वेस्टिगेटेड हो, जिनके पास एमआरआई की रिपोर्ट्स हो, जिनके पास अपनी सारी जांचें हो, वही हमें वो करें, क्योंकि डायरेक्ट पेशेंट्स हम नहीं लेते हैं, सिर्फ रेफरल केसेस, क्योंकि हमारा एक टर्शियरी केयर सेंटर है तो सिर्फ रेफरल पेशेंट्स ही हम लेते हैं। Thank you, thank you all for this excellent session and thank you all for your presence. Thank you.